Hello everyone, good morning to all of you. कैसे हैं आप लोग? आप सभी का स्वागत है prep n crack के इस YouTube channel पर। और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आपका पंद्रह दिनों का करंट अफेयर का रिवीजन। लास्ट जो हमारा संडे था उस दिन हमारी क्लास नहीं हो पाई थी, तो इसी वजह से आज हम पूरा जो भी आपका करंट अफेयर है पंद्रह दिनों का, उसका हम लोग रिवीजन करने वाले हैं। जल्दी से क्लास को शेयर करें। Hello Abhay, Vishwajeet, Bishnoi girl, Sumit, mister Pant, Deepak, good morning, good morning, JK Soni, good morning. जल्दी से क्लास को शेयर करें, आज की क्लास बहुत खास और इम्पॉर्टेंट रहेंगी। और वैसे भी आपकी जो करंट अफेयर का जो रिवीजन क्लास होती है वो वैसे भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रहती है, क्योंकि उसके अंदर आपका सब कुछ रिवाइज होता है, ठीक है। तो इसीलिए ये सेशन काफ़ी इम्पॉर्टेंट रहेगा। Hello Rajiv, good morning, good morning. चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। इसके अंदर हम लोग पंद्रह दिनों का करंट अफेयर का रिवीजन करने वाले हैं और जो भी आपकी रिवीजन क्लास होती है उसे आप लोगों को ज़रूर ज्वाइन करना है। इसीलिए अपने दोस्तों के साथ फटाफट से शेयर करें। पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और इसको अगर पहली बार जुड़ रहे हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। हाँ जी, एक बहुत ही अच्छे से कोट के साथ हम इसकी शुरुआत करेंगे, ठीक है, ऐसे ही पूरा जोश और जुनून के साथ। तो चलिए देखिएगा यहाँ पे, हिम्मत मत खोना, ठीक है, हिम्मत मत खोना, क्योंकि अभी तो बहुत आगे जाना है। जिन्होंने कहा था तेरे बस की बात नहीं है, उन्हें अभी हमें करके दिखाना है। बहुत सारे लोग हमें ताने मारते हैं ना कि नहीं नहीं तुमसे नहीं हो पाएगा, तो हमें उनको जवाब देना है और करके दिखाना है, ठीक है। अभी बहुत लंबा सफ़र है और इसको बहुत आराम से, पेशेंस के साथ, एक डिसिप्लिन के साथ इसको अच्छे से तय करना है, ताकि जो भी हमारा गोल है हम उसे अचीव कर लें, ठीक है। तो इसीलिए पूरा कंसिस्टेंसी रखिए, डिसिप्लिन रखिए अपने गोल के लिए, ताकि आप हर दिन प्रयास करें, हर दिन मेहनत करें उसको पाने के लिए, उसको क्रैक करने के लिए। Good morning, good morning, good morning. Hello Ajit, good morning. Gangwar, gang war, good morning. <laughs> होता है, ठीक है। और जब आप लोग सेलेक्ट हो जाओगे तो और ज़्यादा जलन होगी, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं, ये ह्यूमन नेचर है और किसी को ताने मारते रहना ये भी ह्यूमन नेचर है, ये सुनने को मिलता ही है। और ये जब हम लोग सुनते हैं ना तो उसी से तो आग अंदर जलती है कि नहीं कुछ करके दिखाना है। अगर ये हमें ताने नहीं मारे तो हम लोगों की जो बैटरी है वो डाउन हो जाए। तो बैटरी, ये बैटरी चार्जर का काम करते हैं हमारे लिए। ताने मिलेंगे तभी तो अच्छे से मेहनत करेंगे कि कुछ करके दिखाना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को, फटाफट से शेयर कीजिएगा। यहाँ से पहला प्रश्न बन रहा है और यहाँ पे लगभग हम लोग करने वाले हैं डेढ़ सौ प्लस, एक सौ अस्सी के आसपास प्रश्न है।
<clears throat> को, आ, समय है हमारे पास सिर्फ दो घंटे और कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को कवर कर लें, ठीक है। फ्रेंच ओपन टेनिस का महिला एकल का खिताब किसने जीता है? Iga Swiatek, dead D grow, Tyra Katrina Grant या फिर कोगो कोगो थासो, ठीक है। आपको इसका आंसर करना है। पानी नहीं लेकर आई मैं। <clears throat> अच्छा करेंगे राजीव, ठीक है, शाम को क्लास है ही जिसके अंदर हम लोग क्वेश्चंस करने वाले हैं। चलिए यहाँ पे पूछा गया था फ्रेंच ओपन टेनिस का महिला एकल का खिताब किसने जीता है, तो ईगा स्वेटेक ने जीता है। कहाँ की हैं? पोलैंड की हैं और इनके द्वारा महिला एकल का खिताब जीता गया है। ये आपके कुछ ग्रैंड स्लैम खिताब होते हैं जो पर्टिकुलर, अरे आ, जैसे कि पहले ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ, ठीक है, फिर आपका फ्रेंच ओपन है, कुछ इस तरीके से ये चलते हैं। तो राइट आंसर आपका रहेगा फर्स्ट नंबर ऑप्शन करेक्ट है, ईगा स्वेटेक कहाँ की है? पोलैंड की है। अगर आपसे यहाँ पे पूछा जाएगा कि मेंस के अंदर किसने जीता है, तो मेंस में जीता है नोवाक जोकोविच, जो कहाँ के हैं? सर्बिया के हैं। और ऐसे करके अब इनके पास सर्वाधिक ग्रैंड स्लैम हो गए हैं, कितने? 23 हो गए हैं। ये प्रश्न आपसे पूछा जाएगा और ये आपके हर एग्जाम में आ, अगर आप अपने पुराने पेपर्स उठाकर देखोगे तो यहाँ से स्पोर्ट्स से आपके प्रश्न जरूर पूछे गए हैं। हाँ जी, ठीक है। चलिए तो यहाँ से देखिएगा जो ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है, ऑस्ट्रेलियन और जो यूएस ओपन होता है, दोनों हार्ड कोर्ट पे खेले जाते हैं, मतलब खेलने का जो ग्राउंड होता है वो। विम्बलडन जो है ये आपके घास के मैदान पे खेला जाता है और जो आपका फ्रेंच ओपन है ये मिट्टी के मैदान में खेला जाएगा, ठीक है, मिट्टी के कोर्ट पे खेला जाता है। ये चारों ही आपको ध्यान रखने हैं, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखो, हाल ही में राजीव सिन्हा को किस राज्य का चुनाव आयुक्त बनाया गया है? चुनाव आयुक्त या राज्य निर्वाचन आयोग की बात करते हैं तो आर्टिकल 243 के के तहत हमें राज्य निर्वाचन आयोग के बारे में जानकारी मिलती है। और राज्य निर्वाचन आयोग क्या काम करता है? जो भी हमारे पंचायतें हैं, नगर पालिकाएं हैं, उनके चुनाव करवाने का काम करेगा। तो इनको बनाया गया है पश्चिम बंगाल का क्या बनाया गया है? चुनाव आयुक्त बनाया गया है, इलेक्शन कमिश्नर बनाया गया है। डन, चले आगे, वेरी गुड। नेक्स्ट देखो, फास्ट चलेंगे थोड़ा, ठीक है। शक्ति योजना किस राज्य में लॉन्च की गई है? केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश या तमिलनाडु? कौन सी योजना है शक्ति योजना? आपको बताना है कि कौन से राज्य के अंदर लॉन्च की गई है। Good morning, good morning, good morning. <clears throat> आप लोग प्लीज अपनी क्वालिटी को जाके इंप्रूव किए, सेटिंग में जाके क्वालिटी को इंप्रूव करें तो आपको इस जो स्लाइड्स है वो साफ साफ दिखेंगे, ठीक है। यस, यहाँ से आपका राइट आंसर रहेगा कर्नाटक में इसको लॉन्च किया गया है, महिलाओं से संबंधित है, उनसे किराया नहीं लिया जाएगा अगर वो 20 किलोमीटर का सफर तय करती हैं, ठीक है। और इसके मुख्यमंत्री कौन है? सिद्धारमैया, और यहाँ पे कांग्रेस की सरकार है। कॉनकोर के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बने हैं बताइए? कॉनकोर, ये आपका पर्टिकुलर <clears throat> कंटेनर कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया जो आपके ट्रांसपोर्टेशन वगैरह को ये सब चीज़ें हैंडल करता है, इसके नए अध्यक्ष और मैनेजिंग डायरेक्टर आपको बताना है, एमडी बताना है कौन बने हैं, अतुल वर्मा, राजेश कुमार, संजय स्वरूप या फिर जनार्दन प्रसाद। अ, जनार्दन प्रसाद जो है ये आपके जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया यानी कि आपके भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के अध्यक्ष बने हैं अभी। रिमेम्बर, थोड़ा सा याद आया, डी तो नहीं है, बिल्कुल संजय स्वरूप बने हैं, राइट आंसर आपका रहेगा। अच्छा सॉरी, ये थोड़ा सा गड़बड़ है, अच्छा अच्छा ऐसे इसीलिए आंसर कर रहे हो, ठीक है। चलिए राइट आंसर रहेगा संजय स्वरूप है और जनार्दन प्रसाद जो है ये आपके जो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है उसके अध्यक्ष बनाए गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, तो ये है आपके संजय स्वरूप। हाल ही में हमने और भी कुछ नियुक्तियां करी हैं, फटाफट से देखते हैं। अनंत रमन को credit bureau trans union CIBIL का नया अध्यक्ष बनाया गया। अतुल वर्मा सीसीआई के महानिदेशक हैं, competition commission of India. Janardan Prasad भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के महानिदेशक। निर्मला लक्ष्मण द हिंदू ग्रुप की अध्यक्ष बनाई गई हैं। अब्दुल्ला अल मंडोस विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अध्यक्ष और डेनिन फ्रांसिस जो है ये आपके यूनाइटेड नेशन की जो जनरल असेंबली है उसके अठहत्तरवें अध्यक्ष बनाए गए हैं। क्या इतनी बातें क्लियर हो रही हैं? ठीक है, चलिए हाल ही में यूनेस्को ने मिशेल बैटिस ये एक अवार्ड प्रदान किया है, ये एनवायरनमेंट के क्षेत्र के लिए पर्टिकुलर दिया जाता है, तो ये किसको दिया गया है ये आपको बताना है। Good morning, good morning, good morning, clear हो गया? बिल्कुल ठीक है। चलिए, तो यहाँ से पूछा गया था यूनेस्को का मिशेल बेटिस अवार्ड ये दिया गया है बाकन जगदीश सुधाकर। यहाँ पे ना पर्टिकुलर एक अभ्यारण्य के लिए दिया गया है, उसके अंदर जो भी फॉरेस्ट से रिलेटेड जो सुधार किए गए, ठीक है, जो भी प्रबंध वहाँ पे किया गया उसके लिए यहाँ पे इनको ये अवार्ड दिया गया है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा मुन्नार का पर्टिकुलर मुन्नार एक अभ्यारण्य है, उसको लेकर ये इनको ये अवार्ड दिया गया है। देखिएगा बायोस्फीयर रिजर्व प्रबंधन के लिए, यानी कि आपके पर्टिकुलर कुछ ऐसे एरिया जिनको बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया जाता है, उसी का प्रबंधन इन्होंने बहुत अच्छे से किया, तो इनको लगभग 12,000 यूएस डॉलर का एक अमाउंट दिया गया साथ ही में, और ये अवार्ड दिया गया, ठीक है। चलिए, प्रथम वैश्विक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई सम्मेलन की मेजबानी कौन से देश के द्वारा की जाएगी? पर्टिकुलर ये सुरक्षा से रिलेटेड रहेगा कि अगर एआई आता है तो उसके सिक्योरिटी को लेकर यहाँ पे क्या-क्या इंतजाम किए जाएंगे, तो इसको लेकर ये मेजबानी की जाएगी। ब्रिटेन, भारत, अफ्रीका या फिर ऑस्ट्रेलिया। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है कि जो काम इंसान के द्वारा किया जाता है अब वही काम अगर मशीनों के द्वारा किया जाए तो उसे ही बोला जाता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ठीक है। और यहाँ पे गलती जो है लगभग ना के बराबर रहेगी, तो ध्यान रखिएगा ब्रिटेन के अंदर कुछ इस प्रकार के सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखिएगा बिम्स्टेक एनर्जी सेंटर की स्थापना की कहाँ पे की गई, आपको बताना है बिम्स्टेक। यस बिल्कुल एक नंबर ऑप्शन आपका सही है।
जल्दी से क्लास को शेयर करें। चलिए, आपसे पूछा गया है बिम्स्टेक, तो इसके लिए जो एनर्जी सेंटर की स्थापना है ये भारत के अंदर की गई है। आपका एक नंबर ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। बिम्स्टेक का थोड़ा सा ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे पर्टिकुलर जो देश है उनके बीच में एक तरीके का एनर्जी को बढ़ावा देना, ठीक है, आपसी सहयोग और समन्वय को यहाँ से बढ़ावा देना ताकि आपस में विकास जो है वो काफ़ी अच्छे से हो पाए, ठीक है। चलिए, हाल ही में भारत ने कहां से नई पीढ़ी की बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि प्राइम का सफल परीक्षण किया है? ये प्रश्न थोड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। पोखरण, एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप, चांदीपुर उड़ीसा या फिर लद्दाख। आपको बताना है अग्नि प्राइम ये जो आपकी मिसाइल है इसको कहाँ से लॉन्च किया गया, यानी कि इसकी टेस्टिंग कहाँ से की गई, ये आपको बताना है। यस, जल्दी से शेयर करें क्लास को। इसका राइट आंसर होगा एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप कहाँ पे है? उड़ीसा के अंदर है। इसी का नाम पहले क्या था? व्हीलर द्वीप था, और नाम बदलकर अब क्या कर दिया गया है? एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप किया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, ठीक है। तो ये थोड़ा ध्यान रख लीजिएगा, सात जून को इसका सफल परीक्षण किया गया था। इसकी मारक क्षमता लगभग 2000 किलोमीटर है, बैलिस्टिक है, यानी कि आप एक जगह से दूसरी जगह पर काफी लंबी दूरी तक आप इसको यहाँ पे टारगेट कर सकते हैं इस मिसाइल के जरिए। किस वर्ष तक भारत की इंटरनेट अर्थव्यवस्था एक लाख करोड़ डॉलर की होगी? 2025, 2030, 35 या 2040। इंटरनेट अर्थव्यवस्था, हर कोई इंटरनेट यूज कर रहा है, इंटरनेट के मतलब खाना नहीं मिले तो चल जाएगा, इंटरनेट मतलब नहीं मिलेगा तो जान चली जाएगी, ऐसा सा कुछ सिस्टम है ना आजकल। तो चलिए यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, भारत की जो इंटरनेट अर्थव्यवस्था है ये 2030 तक लगभग एक लाख करोड़ तक की हो जाएगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, किस राज्य में कुत्ते के मांस की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने वाली जो अधिसूचना है उसको रद्द कर दिया गया है? कुछ समय पहले तक यहाँ पे एक पर्टिकुलर निर्देश जारी किया गया था कि कुत्ते का जो मांस है ना तो उसकी बिक्री की जाएगी ना उसकी खरीद की जाएगी, इस पे प्रतिबंध लगाया गया था, बट अब वहां के कोर्ट के द्वारा इस प्रतिबंध को हटा दिया गया है। आपको बताना है कि वो कौन सा स्टेट है। यस, बिल्कुल बिल्कुल राइट आंसर क्या रहेगा? नागालैंड। और यहाँ पे जो कोर्ट है उसके द्वारा इसको यहाँ से हटा दिया गया, यानी कि अब बिक्री और खरीद दोनों ही की जा सकती है। नेक्स्ट देखिएगा, डब्ल्यू एच ओ के अनुसार किस कार्यक्रम ने सर्वाधिक सॉरी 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 सार्वजनिक स्वास्थ्य पर सकारात्मक प्रभाव डाला है? कौन सा यहाँ पे हमने कार्यक्रम शुरू किया था जिसने हमारी पर्टिकुलर हेल्थ पे एक पॉजिटिव इम्पैक्ट डाला है? हर घर जल, स्वच्छता अभियान, मेक इन इंडिया या फिर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। इसका आप लोगों को आंसर करना है। जल्दी से शेयर करो, फटाफट से शेयर करो।
बिल्कुल। अब यहाँ पे ध्यान रखिएगा हर घर जल, क्योंकि इसमें क्या था कि हर मतलब जितने भी हमारा इंडिया है, जितने भी हमारे ग्रामीण क्षेत्र हैं, वहाँ तक जल पहुँचाना नल के ज़रिए, तो ये इसकी योजना थी और इसमें काफ़ी हद तक हम लोग सक्सेसफुल भी रहे हैं। और इसी को देखते हुए ही, क्योंकि साफ पानी पहुँचेगा तो ऑब्वियसली लोग बीमार कम होंगे और इसी को ही डब्ल्यू एच ओ ने बहुत सराहा है, ठीक है। तो राइट आंसर आपका रहेगा हर घर जल ये योजना, ठीक है। चलिए आगे देखिएगा, हाल ही में एनटीपीसी कांति ने कितनी वंचित लड़कियों के लिए बालिका सशक्तिकरण मिशन जीईएम 2023 शुरू किया है, यानी कि गर्ल एम्पावरमेंट मिशन शुरू किया गया है। जो महिलाएं, जो लड़कियां बहुत ज़्यादा वंचित है, जिनके पास फैसिलिटीज़ नहीं है, जो बहुत गरीब हैं, उनके लिए ये प्रोग्राम शुरू किया गया है। कितनी लड़कियों के लिए? राइट आंसर है चालीस लड़कियों के लिए, चालीस, ठीक है, चालीस रहेगा, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखो, गुड मॉर्निंग, तो ये सारी चीजें ध्यान रखिएगा। NTPC Kanti launch girl empowerment mission for forty girls, ठीक है। नेक्स्ट देखो, जून 2023 में क्रूड ऑयल में दूसरा जो दूसरा जो देश है वो कौन सा आ गया है? क्रूड ऑयल उत्पादक देश की, सॉरी क्रूड स्टील बताना है। क्रूड स्टील यानी कि जो कच्चा स्टील होता है, कच्चा इस्पात है, उसके अंदर कौन सा देश है जो दूसरे नंबर पर है, ठीक है। ऑप्शन यहाँ पे देखिएगा, इसका आंसर कीजिएगा। नहीं फोर्टी है, मैंने आपको दिखा दिया है उधर से, ठीक है। ठीक है, चलिए यहाँ पे देखिएगा, जून 2023 में क्रूड स्टील, क्रूड स्टील यानी कि जो कच्चा स्टील होता है उसमें सबसे बड़ा जो उत्पादक देश है दूसरा वो बन गया है इंडिया। सबसे पहले नंबर पे कौन है? चाइना है, फिर आपका इंडिया है और फिर जापान है। ये किसने बताया है? ज्योतिरादित्य सिंधिया के द्वारा ये बताया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, हाल ही में चर्चा में रहा किलाउआ ज्वालामुखी किस देश के अंदर स्थित है जिसमें हाल ही में ब्लास्ट हुआ है? अमेरिका, फिनलैंड, रशिया या फिर चीन? आपको बताना है। किलाउआ ये एक ज्वालामुखी है, इसके अंदर विस्फोट हुआ है और ये चर्चा का विषय बना हुआ है और ये कहाँ पर है ये आपको बताना है, जल्दी से बताएं। हाँ, चीन, भारत और जापान, यस यस, इसका राइट आंसर क्या होगा? ये स्थित है अमेरिका के अंदर। राइट आंसर आपका रहेगा फर्स्ट नंबर ऑप्शन। उसके अलावा कुछ और भी यहाँ पे ज्वालामुखी हैं, जैसे कि बैरन द्वीप ये आपके अंडमान के अंदर है, नारकोडम ये भी आपके अंडमान के अंदर है, माउंट कोटोपैक्सी ये एक एक्टिव ज्वालामुखी है जो इक्वाडोर के अंदर है, माउंट एटना इटली में है, एक्टिव ज्वालामुखी है, अभी कुछ समय पहले हमने इसको भी कवर किया था। स्ट्रोम्बोली ये इटली में है, किलिमंजारो ये आपके तंजानिया के अंदर है, मोनोलाओ जो है ये आपके हवाई द्वीप, और ध्यान रखिएगा डैम वंद जो है ये आपके ईरान के अंदर है, ठीक है। आप चाहें तो इनका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ये कुछ प्रमुख ज्वालामुखी हैं जहां से प्रश्न बनते रहते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप 2023 में भारत ने कुल कितने मेडल जीतकर शीर्ष स्थान हासिल कर लिया है? आपके पास ऑप्शंस हैं 15, 12, 9 या फिर 7। आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप में भारत के द्वारा कितने मेडल जीते गए हैं ये आपसे पूछा गया है। यस बताइए। बिल्कुल राइट आंसर रहेगा 15 मेडल जीते गए हैं, एक नंबर ऑप्शन आपका यहाँ से बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट आपके पास है, ये सब आप कुछ खुद से देख लीजिएगा, ये हम लोग पहले ऑलरेडी डिटेल से डिस्कस कर चुके हैं। राजस्थान से एकमात्र एनसीसी कैडेट जिनका चयन कजाकिस्तान में होने वाले यूथ एक्सचेंज प्रोग्राम के लिए हुआ है, उनका नाम क्या है? कहाँ पे होगा? कजाकिस्तान में होने वाला है, कौन सा है यूथ एक्सचेंज प्रोग्राम, और राजस्थान की कौन सी खिलाड़ी हैं जिनका चयन यहाँ पे हुआ है, एनसीसी कैडेट हैं, तो ध्यान रखिएगा वैन्या गंगवानी, ठीक है, इनका चयन हुआ है यूथ एक्सचेंज प्रोग्राम के लिए जो कजाकिस्तान के अंदर आयोजित होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो, सुनहरी कोठी और हाथी भाटा को पर्यटन स्थल के रूप में विकसित करने की घोषणा राज्य पर्यटन विभाग ने किस जिले में की है? यानी कि आपको बताना है सुनहरी कोठी और हाथी भाटा ये दोनों राजस्थान में पर्टिकुलर जगह है और इनको एक पर्यटन के रूप में विकसित करने की घोषणा की गई है। इन दोनों का संबंध आपको बताना है किससे है? नहीं, इन दोनों का संबंध है टोंक से है, ठीक है। इन दोनों का संबंध किससे है? टोंक से है, तो ध्यान रखिएगा ये दोनों ही आपको टोंक में देखने को मिलेंगे, ठीक है। हाल ही में कहा कि जीएसआईटीआई संस्थान को अति उत्तम की ग्रेडिंग के साथ मान्यता प्रदान की गई है, आपको इसका आंसर करना है कि क्या होगा, जल्दी से बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होगा। हाल ही में कहा कि जीएसआईटीआई संस्थान को अति उत्तम की ग्रेडिंग के साथ मान्यता दी गई है, तो ये संबंधित है आपके हैदराबाद, ठीक है। हैदराबाद को यहाँ पे अति उत्तम की ग्रेडिंग दी गई है, फर्स्ट नंबर ऑप्शन आपका सही है। नेक्स्ट देखो, हाल ही में मिली जानकारी के अनुसार अभ्यास एयर डिफेंडर 2023 की मेजबानी कौन करेगा? आपके पास ऑप्शंस है, एयर डिफेंडर 2023 की मेजबानी कौन करेगा? जल्दी से देखिएगा, इसका आंसर कीजिएगा। ओके, बिल्कुल राइट आंसर क्या रहेगा? जर्मनी इसकी मेजबानी करेगा, ठीक है, और ये नाटो के बीच में होने वाला, नाटो के जो देश हैं वो इसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे। जून 2023 में किस राज्य सरकार ने CM learn and earn scheme launch करी है? काफी इंपॉर्टेंट है, हमने इसको अपने क्लास में बहुत बार डिस्कस किया है और ये शुरू भी हो चुकी है। जल्दी से देखिएगा, इसका आंसर कीजिएगा कि क्या होगा। लर्न एंड अर्न या लर्न विद अर्न के आपको ये एक स्कीम है, बताना है किसके द्वारा शुरू की गई है। Very good, very good answers आ रहे हैं। मध्य प्रदेश यानी कि एमपी के द्वारा इस योजना को शुरू किया गया है। नेक्स्ट देखिएगा, हाल ही में चर्चा में रही पुस्तक नालंदा के लेखक कौन है? नालंदा के लेखक बता दीजिए कौन है, और जल्दी से सेशन को लाइक और शेयर करें। शाम को आपकी जीक्यू जीएस की क्लास रहेगी prep n crack 2.0 पे, समय है रात को 9 बजे, तो आप लोग उस क्लास को भी जरूर ज्वाइन कीजिएगा। हाल ही में चर्चा में रही पुस्तक नालंदा के लेखक कौन है? तो अभय के हैं, ठीक है, कौन है? अभय के, सी नंबर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, हाल ही में मेटा ने किस मंत्रालय के साथ मिलकर नए भारत के सपने अभियान को लॉन्च किया है? कौन सा है? मेटा ने किया है कि नए भारत के नए सपने अभियान, और इसके अंदर पर्टिकुलर जो भी लोग रील्स वगैरह ये सब चीज़ें डाल रहे हैं उनको प्रमोट किया जाएगा। मेटा किसका है? फेसबुक का ही नाम बदलकर मेटा किया गया है। मार्क जकरबर्ग इसके सीईओ हैं, तो इन्होंने महिला और बाल विकास मंत्रालय के साथ इसको पर्टिकुलर लॉन्च किया है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, भारत ने योचियन अंडर 20 एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में कुल कितने पदक जीते हैं, ये आपसे पूछा गया। देखें और बताइए कि क्या होगा। हाँ जी, इसका आप लोगों को आंसर करना है। भारत ने येचियन अंडर 20, इसका आंसर कीजिएगा। यस, इसका यहाँ पे राइट आंसर रहेगा 19 पदक यहाँ से जीते गए हैं। डी नंबर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2023 में किस देश में आयोजित की जाएगी? मिस वर्ल्ड इस बार का जो मिस वर्ल्ड है ये कहाँ पर इसका आयोजन किया जाएगा? इस बार इसका आयोजन किया जाएगा भारत के अंदर, और यहाँ से जो हमारी मिस आ, इंडिया रही है नंदिनी गुप्ता, वो इस बार इसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, जून 2023 में उपेंद्र सिंह रावत को किस देश में भारत का अगला उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है? बांग्लादेश, श्रीलंका, सूडान या फिर युगांडा। कौन है उपेंद्र सिंह रावत? आपको बताना है कि इनको हमने किस देश का उच्चायुक्त नियुक्त किया है। जल्दी से देखिएगा और इसका आंसर कीजिएगा।
बताइए जल्दी से। अब ये हमारे पिछले हफ्ते का है, पिछले हफ्ते का रिवीजन नहीं हुआ तो दोनों ही हफ्ते का हम लोग रिवीजन करेंगे। तो अब आप देख लो कि आपके क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं, तो इसीलिए रिवीजन मस्ट है और ये क्लास आपको पूरी ही लगानी है। लगभग हम लोग दो घंटे के अंदर 180 से 190 क्वेश्चंस करने वाले हैं, ठीक है। तो राइट आंसर है युगांडा, ठीक है। युगांडा के उच्चायुक्त नियुक्त किए गए हैं, आपका डी नंबर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। भारत और कौन सा देश एक बिलियन यूरो के द्विपक्षीय व्यापार को निर्धारित करने के लिए सहमत हुए हैं? सर्बिया, जापान, कनाडा या फिर स्लोवेनिया। हम लोग ये जानते हैं कि जो द्रौपदी मुर्मू है वो गई थी भारत आ, मतलब कि किसी यात्रा पर सूरीनाम और सर्बिया की यात्रा पर गई थी, बस उसी समय पे ये समझौता यहाँ पे हस्ताक्षर हुआ है। राइट आंसर आपका रहेगा सर्बिया। जल्दी जल्दी से फास्ट आपको आंसर्स करना है। बिल्कुल बिल्कुल राइट आंसर क्या रहेगा? सर्बिया रहेगा। ओके चलिए आगे देखिएगा, भारत, फ्रांस और किस देश ने पहला समुद्री साझेदारी अभ्यास शुरू किया है? यूएई, जापान, ऑस्ट्रेलिया या फिर ब्राजील। किसने? भारत है, फ्रांस है और एक और कंट्री है जिसने अपने देश का पहला समुद्री साझेदारी अभ्यास शुरू किया है। इसको देखिएगा और इसका आंसर कीजिएगा। बिल्कुल आंसर बिल्कुल राइट है। राइट आंसर क्या रहेगा? यूएई, आपका राइट आंसर रहेगा यूएई, ठीक है। नेक्स्ट देखो, विश्व प्रत्यायन दिवस कब मनाया जाता है? आपको बताना है आठ जून, नौ जून, दस या फिर ग्यारह जून। यानी कि पर्टिकुलर मान्यता दी जाती है और आपको बताना है ये दिन हम लोग कब मनाते हैं। यस बताओ जल्दी से आंसर कीजिएगा कि इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर है नौ जून को हम लोग ये दिन मनाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, इंटेक संस्थान के पुरातत्व पुरातत्वविदों ने पत्थर के औजारों की खोज किस जगह से की है, किस क्षेत्र से की है? यानी कि यहाँ पे पत्थर के काफी सारे औजार मिले हैं, लगभग सौ से ऊपर यहाँ पे औजार मिले हैं पत्थर के। किसने यहाँ पे खोजा है? इंटेक संस्था ने। तो आपको बताना है कहाँ पर। आपके पास यहाँ पे Ramgarh Baran, B number Astoli Bundi, C number Bijolia Bhilwara and D D number है दहमी जयपुर। इसका आपको आंसर करना है कि क्या रहेगा। बिल्कुल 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 राइट आंसर है अस्तोली बूंदी। यहाँ पर पर्टिकुलर लगभग 104 के आसपास पत्थर के औजारों को खोजा गया है। नेक्स्ट देखिए, फूड सेफ्टी इंडेक्स 2023 में भारत का कौन सा स्थान है? पांचवां, दसवां, ग्यारहवां या फिर आठवां? कौन सा है फूड सेफ्टी इंडेक्स के मामले में राजस्थान का कौन सा स्थान है, ये आपसे पूछा गया है। जल्दी से देखिएगा और इसका आंसर कीजिएगा। नंबर को थोड़ा सा इंक्रीज करें, जितने भी बच्चे जुड़े हुए हैं उतने ही अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए।
यस, राइट आंसर क्या रहेगा? आठवां स्थान है किसके अंदर? फूड सेफ्टी इंडेक्स के अंदर किसकी बात हो रही है? राजस्थान की हो रही है। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान में भूजल दोहन दर कितने प्रतिशत है? आपको यहाँ पे बताना है। यानी कि हम लोग क्या कर रहे हैं, ग्राउंड वाटर को कंज्यूम कर रहे हैं, तो उसका कितना प्रतिशत, यानी कि हम कितना कंज्यूम कर रहे हैं वो कितना प्रतिशत, ठीक है, ये आपको बताना है। बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पे आ रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल बी नंबर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, एक सौ इक्यावन पॉइंट जीरो छह प्रतिशत, यानी कि लगभग हम डेढ़ सौ परसेंट यहाँ पे दोहन कर रहे हैं ग्राउंड वाटर का, ठीक है। एक समय ऐसा आएगा कि पानी ही खत्म हो जाएगा ग्राउंड वाटर, क्योंकि जितना हम यहाँ से दोहन कर रहे हैं उतना उसके अंदर जा नहीं रहा है और इसी वजह से यहाँ पे पानी की कमी हो जाएगी, ठीक है। राज्यपाल कलराज मिश्र ने स्वच्छता अभियान सप्ताह की शुरुआत किस पर्यटन स्थल से की है, ये आपको बताना है। कौन सा सप्ताह है, स्वच्छता अभियान सप्ताह की शुरुआत करी थी, इसका आपको आंसर करना है कि क्या होगा। हाँ, बी नंबर ही है, ठीक है। हमने उस टाइम भी बात करी थी, लगभग डेढ़ सौ परसेंट के आसपास यहाँ से दोहन किया जा रहा है। बिल्कुल, यहाँ से देखिएगा, आपसे पूछा गया है कि इसका राइट आंसर तो माउंट आबू सिरोही से इन्होंने क्या किया था, इस सप्ताह की शुरुआत करी है। नेक्स्ट देखिए, विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता है? ऑस्ट्रेलिया, भारत, न्यूजीलैंड या फिर इंग्लैंड। आपको बताना है विश्व टेस्ट चैंपियनशिप का 2023 का खिताब किसने जीता है। आईपीएल चल रहा था तो इसको थोड़ा सा लेट किया गया, बट फिर भी इंडिया तो नहीं जीत पाया, ठीक है। आपको बताना है किसने जीता है। यस, ऑस्ट्रेलिया के द्वारा इस खिताब को जीता गया है। आईपीएल की वजह से इसको थोड़ा लेट भी किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखिएगा, ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, इसको लंदन के ओवल स्टेडियम के अंदर इसका आयोजन किया गया था। पिछली बार भी इंडिया नहीं जीत पाया था। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के नए सीईओ कौन बने हैं? यानी कि यूआईडीएआई, जो हमारे लिए आधार को इशू करते हैं, आधार आपके लिए बनाते हैं, आधार कार्ड, या ये वही संस्था है, आपको बताना है इसके सीईओ कौन बनाए गए हैं। अरे संजय स्वरूप तो हमने अभी देखे थे, कॉन्कर के अध्यक्ष बने हैं, तो ये तो होगा नहीं, ठीक है। तो यहाँ से आपका राइट आंसर रहेगा अमित अग्रवाल, ठीक है। अमित अग्रवाल जो है ये आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। यूआईडीएआई के जो नए अध्यक्ष बनाए गए हैं वो कौन है? अमित अग्रवाल हैं। नेक्स्ट देखिए, तो ये कुछ बातें यहाँ से ध्यान रखिएगा। हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने कब से कब तक के बीच में सभी ट्रैफिक चालान को रद्द कर दिया है? यानी कि अगर आपका कोई भी चालान बन रहा था ट्रैफिक चालान, अब आपको वो नहीं देना होगा। टाइम पीरियड कौन सा है? तो टाइम पीरियड है, जल्दी से बताइएगा कि राइट आंसर क्या होगा।
ये ना आपको ऐसे ही याद होगा, कंफ्यूज करते हैं तो आप जब हम लोग एक साथ भी याद करते हैं ना तो जस्ट आप थोड़ा ध्यान रखें और इसको एक जगह पे नोट करें, और अगर दिक्कत होती है तो तीन चार दिन के अंदर आप इसको रिवाइज करें, क्योंकि रिवीजन ही एक अल्टरनेट है, इसका ऑप्शन है, उसके अलावा कोई इसका अनदर ऑप्शन नहीं है, ठीक है। राइट आंसर है 2017 से लेकर 2021 के बीच में अगर आपका कोई चालान हुआ है तो अब आपको वो चालान नहीं भरना पड़ेगा, क्योंकि इसके बहुत सारे केस जो है वो पेंडिंग चल रहे थे और इसी को देखते हुए इसको रद्द किया गया। किस देश ने दुनिया के पहले डिजिटल बॉन्ड को जारी करने की घोषणा करी है? आपके जो नॉर्मल बॉन्ड तो होते हैं, बट ये कैसा है, डिजिटल है। इस बॉन्ड को इशू करना, क्योंकि जो भी सरकारें हैं वो बॉन्ड को इशू क्यों करती हैं, अगर उनको पैसों की जरूरत है तो वो क्या करेंगी, बॉन्ड को इशू करेंगे और लोग उनसे लेंगे और बदले में उनको पैसा मिलेगा। तो राइट आंसर है इसराइल। इसराइल के द्वारा डिजिटल बॉन्ड को जारी किया गया और ऐसा करने वाला ये दुनिया का पहला देश भी बन गया, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, Israel poised to release world first digital government bond, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, वरिष्ठ नागरिकों के लिए सेक्रेड पोर्टल किसने लॉन्च किया है? ये उनके पर्टिकुलर बिजनेस से रिलेटेड है। जो भी व्यक्ति वरिष्ठ हो गया है, यानी कि अगर उसकी जॉब छूट गई है, मतलब वो रिटायर हो गया है, अगर वो आगे कुछ बिजनेस या कुछ करना चाहता है तो वो इस पोर्टल पे जा सकते हैं। आपको बताना है कि राइट आंसर क्या रहेगा। करंट ऐसे याद होगा आपको, डेली करना होगा, रिवीजन करना होगा, यही ऑप्शंस होते हैं करंट को याद करने के, और कोई अल्टरनेट ही नहीं है, ठीक है। चलो राइट आंसर रहेगा सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय जो है वो इसका क्या रहेगा, उसके द्वारा इस सेक्रेड पोर्टल को लॉन्च किया गया है। अब देखो इसके लिए आपको रेगुलर रहना होगा, ठीक है। अगर आप रेगुलर रहेंगे, बहुत सारे बच्चे हैं जो रेगुलर होते हैं और उनको ये सब चीज़ें याद है, उनके क्वेश्चंस भी ऑलरेडी करेक्ट हैं, ठीक है। तो इसलिए आपको रेगुलर रहें तो सब चीज़ें अपने आप ही याद हो जाएंगे। यहाँ से ध्यान रखिएगा, सेक्रेड का मतलब क्या होगा, तो senior able citizen for re employment in dignity, ठीक है। नेक्स्ट देखो, किस राज्य सरकार ने राज्य की आर्थिक स्थिति पर श्वेत पत्र जारी करने की घोषणा करी है? यानी कि उसका जो इकोनॉमिकल कंडीशन है उसके लिए उसने कहा है कि हम श्वेत पत्र यानी कि व्हाइट पेपर को जारी करेंगे। कौन सा ऐसा राज्य है जिसने ये किया है? Good morning, good morning, good morning. Yes, बिल्कुल, हिमाचल प्रदेश के द्वारा एक व्हाइट पेपर या फिर आप बोल सकते हैं श्वेत पत्र जारी किया गया है। नेक्स्ट देखिएगा, सुखविंदर सिंह सुक्खू क्या है, यहाँ के प्राइम सॉरी सीएम है। हाल ही में ट्रांस यूनियन सिबिल के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? अभी जस्ट थोड़ी देर पहले ही आपको रिवाइज करवाया था, इसको देखिएगा, इसका आंसर कीजिएगा। ट्रांस यूनियन सिबिल के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? थोड़ी देर पहले ही करवाया है रिवाइज।
जस्ट लाइक एक पेपर की तरह या उसके अंदर जो भी स्टेट के अंदर जैसी भी इकोनॉमिकल कंडीशंस हैं उनको वहाँ पे नोट डाउन किया जाएगा, आगे किस तरीके से सुधार कर सकते हैं वो सारी बातें उसके अंदर लिखी जाएंगी, ठीक है। ये जस्ट वाइट पेपर इसको हम लोग बोल रहे हैं। Yes very good. V Anantharaman जो है इनको बनाया गया है ट्रांस यूनियन सिबिल के अध्यक्ष के रूप में इनको बनाया गया है। एम वी नायर की जगह लेंगे अनंतरमन, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, विश्व बाल श्रम निषेध दिवस कब मनाया जाता है? 9 जून, 12 जून, 8 जून या फिर 7 जून? कौन सा है? विश्व बाल श्रम निषेध दिवस हम कब मनाते हैं? ये पर्टिकुलर जो डेज हैं वो थोड़ा इंपॉर्टेंट रहेंगे, ऐसे याद नहीं होंगे, हर दिन हम लोग पढ़ते हैं तब आप इसको बहुत अच्छे से याद कर लें, कुछ अपनी ट्रिक से बिठा लें, उसी के थ्रू ही आप इनको याद कर पाएंगे, अदरवाइज याद करना थोड़ा मुश्किल है। यस, राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल राइट आंसर रहेगा 12 जून को हम लोग मनाते हैं विश्व बाल श्रम निषेध दिवस मनाते हैं, ठीक है। यानी कि बाल श्रम को हमने निषेध किया है और उसी के बारे में लोगों को अवेयर किया जाता है इस दिन को, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, यहाँ से सारी चीजें ध्यान रख लीजिएगा। सभी के लिए सामाजिक न्याय, बाल श्रम का अंत, इस प्रकार की थीम रखी गई थी 2023 की। बीएसएफ के महानिदेशक कौन नियुक्त किए गए हैं? बीएसएफ के महानिदेशक बता दीजिए, मनोज पांडे, अनिल चौहान, नितिन अग्रवाल या फिर शीलवर्धन सिंह। कौन? बीएसएफ के महानिदेशक आपको बताना है कि कौन नियुक्त किए गए हैं। बिल्कुल 8 जून को हम लोग वर्ल्ड ओशियन डे मनाते हैं। यस, राइट आंसर क्या रहेगा? नितिन अग्रवाल जो है ये इसके बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे, सी नंबर। अनिल चौहान सीडीएस हैं, ठीक है। आपसे बीएसएफ के महानिदेशक पूछा गया है तो नितिन अग्रवाल हैं। नेक्स्ट देखिए, ठीक है, ये सारी चीजें ध्यान रखिएगा। सीमा सुरक्षा बल की बात करते हैं, 1965 में इसका गठन किया गया था, ठीक है। और ये सब चीजें ये आपके आपका जो होम मिनिस्ट्री है उसके तहत आता है। जो भी हमारे बॉर्डर्स टच होते हैं पर्टिकुलर किसी अनदर कंट्री के साथ, तो उसके ऊपर सुरक्षा की व्यवस्था करना इसी का ही काम होता है। अब यहाँ से आप चाहें तो इनको देख सकते हैं और इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, सारे ही बहुत इंपॉर्टेंट है। सीडीएस कौन है? अनिल चौहान। थल सेना के अध्यक्ष हैं आपके मनोज पांडे, भारतीय थल सेना के उपाध्यक्ष सुचिंद्र कुमार, वायुसेना के अध्यक्ष विवेक कुमार सॉरी विवेक राम चौधरी, और आपके नौसेना के अध्यक्ष कौन है? आर हरि कुमार। और बाकी आप लोग उपाध्यक्ष वगैरह ये अच्छे से ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखो, संयुक्त राष्ट्र ने किस देश को दी जाने वाली खाद्य सहायता रोक दी है? क्योंकि वहां पर अगर जो सहायता भेजी जा रही थी वहां के लोगों तक नहीं पहुंच रही थी जहां तक पहुंचनी चाहिए, इसी वजह से संयुक्त राष्ट्र ने इस जो ये सहायता है इसको रोक दिया। सोमालिया, अफगानिस्तान, बांग्लादेश या फिर इथियोपिया। जल्दी से देखिए और आंसर कीजिएगा। गुड, राइट आंसर आपका रहेगा इथियोपिया, ठीक है। जो इथियोपिया है यहाँ पे जो सहायता दी जा रही थी फूड को लेकर उसको बंद कर दिया गया है। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान के किस जिले में रेजिमेंटल हिजामा थेरेपी एक्सीलेंस सेंटर का उद्घाटन किया जाएगा? बीकानेर, यानी कि यहाँ पे सेंटर को खोला जाएगा। बीकानेर है, सीकर, भरतपुर या इनमें से कोई नहीं। यस नहीं, शाम में हमारी साइंस की क्लास भी होती है आठ बजे, तो आप उस क्लास को भी ज्वाइन कर सकते हैं। आज संडे है तो आज मैराथन रहेगा। आज की क्लास का समय है रात को नौ बजे, ओके ठीक है। चलिए यहाँ से राइट आंसर आपका रहेगा भरतपुर में इसको ओपन किया जाएगा। अब ये हिजामा, ये जो थेरेपी है वो क्या होता है, कुछ इस प्रकार से इसका इस्तेमाल करके आपका जो जो भी दर्द है उसको खींचा जाता है, ठीक है, कुछ इस तरीके से इनका इस्तेमाल किया जाएगा। हाल ही में किस देश ने दुनिया की सबसे शक्तिशाली हाइपरसोनिक पवन सुरंग का यहाँ पे अनावरण किया है, ये आपको बताना है। मतलब पर्टिकुलर रिसर्च के लिए इसको शुरू किया गया है, इसका एक तरीके से इसका निर्माण किया गया है। भारत, चीन, रशिया या फिर अमेरिका? यस बताइए। हम्म बिल्कुल, very good very good, right answer इसका रहेगा बिल्कुल चाइना जो है, चाइना के अंदर हाइपरसोनिक जो मिसाइल, सॉरी हाइपरसोनिक जो सुरंग है इसका निर्माण किया गया है। इसकी जो स्पीड है वो आपके हवा की स्पीड से बहुत ज़्यादा तेज होगी, यानी कि पाँच मैक से ज़्यादा की जब स्पीड होती है उसे बोला जाता है हाइपरसोनिक, ठीक है। नेक्स्ट देखो, यानी कि हवा के पांच गुना से भी ज्यादा स्पीड यहाँ पर देखने को मिलेगी। ये सारी चीजें ध्यान रख लीजिएगा। नाम रखा है जे एफ ट्वेंटी टू रखा है। हाल ही में भारतीय नौसेना ने कहाँ पे सीबीजी ऑपरेशन किया है? बंगाल की खाड़ी, अरब सागर, दक्षिणी चीन सागर या फिर हिंद महासागर? कौन सा है? सीबीजी कैरियर बैटल ग्रुप, ये एक एक्सरसाइज, एक ऑपरेशन किया गया है, आपको बताना है कहाँ पर किया गया है। यस बिल्कुल राइट आंसर है अरेबियन सी के अंदर इस प्रकार का ये जो अभ्यास है, ये जो आपका ये जो ऑपरेशन है ये यहाँ पे कंडक्ट किया गया है अरब सागर के अंदर, ठीक है। चलिए तो यहाँ से आप देख भी सकते हैं कहाँ किया गया है, अरेबियन सी के अंदर इसको यहाँ पे कंडक्ट किया गया है, जिसके अंदर हमारा आईएनएस विक्रमादित्य और आईएनएस विक्रांत ने यहाँ पे लीड किया है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, हाल ही में महिला हॉकी जूनियर एशिया कप का खिताब किसने जीता है? दक्षिण कोरिया, भारत, इराक या फिर नेपाल? कौन सा है? महिला हॉकी जूनियर एशिया कप का खिताब किसके द्वारा जीता गया है, ये आपको बताना है। यस राइट आंसर देखिएगा, भारत ने जीता है, किसको हराकर? दक्षिण कोरिया को हराकर ये खिताब जीत लिया है। तो आपका राइट आंसर होगा, पूछा जाए कि महिला हॉकी जूनियर कप का जो खिताब है वो किसके द्वारा जीता गया, तो भारत के द्वारा जीता गया। किसको हराकर? दक्षिण कोरिया को हराकर ये खिताब जीता गया है, ठीक है। इंडिया ने किसको बीट किया है? कोरिया को टू वन से, और इस खिताब को जीत लिया है।
नेक्स्ट देखिएगा, ठीक है, पहली बार इसने ये खिताब जीता है तो काफी इंपॉर्टेंट है, प्रश्न यहाँ से जरूर बनेगा। नेक्स्ट देखिए, कौन सा देश यूनेस्को में फिर से शामिल हो गया है? लगभग 2017 में इसने यहाँ से यूनेस्को से ये हट गया था, बट अब ये फिर से इसके अंदर शामिल हो गया है। ऐसा कौन सा यहाँ पर देश है ये आपको बताना है। वेरी गुड वेरी गुड, कौन सा रहेगा? यस, हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल, अमेरिका, ठीक है। अमेरिका जो है 2017 में इसने यूनेस्को से ये हट गया था, बट अभी ये फिर से शामिल हो रहा है। अगर फिर से शामिल हो रहा है तो काफी सारा इसको पैसा और जुर्माना भी यहाँ पर देना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, यहाँ से ये सारी चीजें आप लोग देख लीजिएगा। UNESCO, United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation है, स्थापना 1945 में हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पे है? पेरिस, फ्रांस के अंदर है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, अंतर्राष्ट्रीय एल्बिनिज्म जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? कौन सा है? इंटरनेशनल एल्बिनिज्म अवेयरनेस डे, यानी कि इनके अंदर क्या होता है, ये जेनेटिक्स का ही है और बच्चों के अंदर मेलानिन की कमी होती है, जिसकी वजह से ऐसे बच्चों के अंदर कैंसर के चांसेस ज़्यादा देखे जाते हैं, स्किन कैंसर के, जैसे जैसे बड़े होंगे, क्योंकि मेलानिन जो है ये आपको यूवी से प्रोटेक्शन भी देता है। राइट आंसर आपको बताना है कि क्या रहेगा। बिल्कुल तेरह जून को हम ये दिवस मनाते हैं, इंटरनेशनल एल्बिनिज्म डे। ये एक अवेयरनेस डे है, यानी कि लोगों को इसके बारे में जागरूक किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है। ओके, हाँ बिल्कुल ठीक है। चलिए गुड मॉर्निंग। नेक्स्ट देखो, यहाँ से सारी चीजें ध्यान रख लीजिएगा, ये हमने पहले भी बात करी है, यानी कि अगर मेलानिन बहुत कम होगा तो शरीर बिल्कुल व्हाइट सा, जैसे कि मैंने आपको दिखाया, कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। यहाँ से कुछ और भी दिवस है, इनको हम लोग कवर कर चुके हैं। विश्व पर्यावरण दिवस पांच जून को और महासागर दिवस आठ जून को, बाकी यहाँ से हमने प्रश्न कर लिए थे। इसके अलावा कुछ हमारे हेल्थ से रिलेटेड और भी डे हैं जो हम लोग पर्टिकुलर आए दिन मनाते रहते हैं। चार फरवरी को कैंसर डे, इक्कीस मार्च को हम लोग डाउन सिंड्रोम डे मनाते हैं, चौदह नवंबर को विश्व मधुमेह दिवस, ये सारे इंटरनेशनल हैं, ठीक है। एक दिसंबर को हम लोग विश्व एड्स दिवस मनाते हैं, चौबीस अप्रैल सॉरी चौबीस मार्च को हम टीबी डे मनाते हैं, दो अप्रैल को ऑटिज्म ऑटिज्म अवेयरनेस डे मनाएंगे, सात अप्रैल को डब्ल्यू एच ओ का डे यानी कि विश्व स्वास्थ्य दिवस, सत्रह को हीमोफीलिया दिवस सत्रह अप्रैल, पच्चीस अप्रैल को विश्व मलेरिया दिवस, और ध्यान रखिएगा अट्ठाईस जुलाई को हम लोग मनाते हैं विश्व हेपेटाइटिस दिवस, ठीक है। आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इंपॉर्टेंट है, प्रश्न यहाँ से जरूर बनता है, ठीक है। जल्दी से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें ताकि हम लोग फिर आगे बढ़ें।
हाँ जी, नेक्स्ट देखिएगा, भारत मालदीव का संयुक्त सैन्य अभ्यास एकुवेरिन कहाँ पे आयोजित किया गया? सॉरी आयोजित किया गया हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, उत्तराखंड या फिर अरुणाचल प्रदेश, कौन सा है? ये हमारे भारत और मालदीव का एक जॉइंट एक्सरसाइज है जिसका नाम है एकुवेरिन। आपको बताना है कि इसका अभ्यास कहाँ पे किया जा रहा है, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, उत्तराखंड या फिर बिल्कुल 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 राइट आंसर्स आ रहे हैं, हिमाचल नहीं है यहाँ पे राइट आंसर रहेगा उत्तराखंड में इसका आयोजन किया जा रहा है। कहाँ पे? उत्तराखंड में किया जा रहा है, तो सी नंबर आपका सही है। नेक्स्ट देखिए, ठीक है, 24 जून 2023 से किया जाएगा, यानी कि कल तक आप, आज 24, आज 25 है ना, कल तक यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के अध्यक्ष कौन बने हैं, आपको बताना है। इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट, तो इसका राइट आंसर बताइएगा। ये पर्टिकुलर आपके एयर ट्रांसपोर्ट यानी कि जो एयरलाइंस है उनसे रिलेटेड है, इसका आपको आंसर करना है कि क्या रहेगा। Good morning, very very good morning, very good very good. Peter Elbers, ये कौन है? तो इंडिगो के ये आपके सीईओ हैं, इनको बनाया गया है इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के अध्यक्ष बनाया गया है, ठीक है, ये अच्छे से आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखिएगा, ये सारी चीजें आप लोग देख लीजिएगा। ये जो हमारे एयरलाइंस कंपनी होती है, ये जो हमारी जितनी भी दुनिया की एयरलाइंस है उनके ऊपर ये पर्टिकुलर कंट्रोल एंड रेगुलेशन का काम करेगा, ठीक है। हाल ही में कुछ इंपॉर्टेंट नियुक्तियां हुई हैं, आप इनको खुद से रीड कीजिएगा क्योंकि इतना समय नहीं है कि हम इनको कवर कर पाएं। बस आपको ये पीडीएफ के फॉर्म में मिल जाएगा, आप चाहें तो इसको अभी स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर आप इसको बाद में भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो, भारतीय फिल्म है एक when climate change turns violent, इसको ना डब्ल्यू एच ओ ने पुरस्कार दिया है। आपको बताना है कि इसके निर्देशक कौन है, और ये ऐसा पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय मूवी भी है जिसको नॉमिनेशन भी मिला। आपको बताना है कि इस फिल्म का निर्देशक कौन है, यानी कि इसको किसने डायरेक्ट किया था, ये आपको बताना है। Good morning, good morning, good morning. Class का समय है सात बजे, सो प्लीज आप लोग क्लासेस को टाइम से ज्वाइन करें, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इसका राइट आंसर है वंदिता सहरिया और इनका संबंध है राजस्थान से। नेक्स्ट देखो, विश्व स्वास्थ्य संगठन 1948 में स्थापना होती है, जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है और फिलहाल में एक सौ चौरानवे देश है और महानिदेशक है ट्रेडोस, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, स्थापित पवन ऊर्जा क्षमता के मामले में कौन सा राज्य सबसे पहले स्थान पर पहुंच गया है? यानी कि यहाँ पे पवन ऊर्जा को बहुत अच्छे से स्टैब्लिश किया गया है और ये सबसे ऊपर नंबर पे आ रहा है। आपको बताना है कौन सा ऐसा राज्य है। यस देखिएगा और इसका आंसर कीजिएगा।
बिल्कुल यहाँ से राइट आंसर क्या होगा? गुजरात। गुजरात जो है ये पवन ऊर्जा स्थापित करने के मामले में पहले स्थान पर आ गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है यहाँ से किस राज्य ने पद्म पुरस्कार विजेताओं को दस हजार रुपए मासिक पेंशन देने की घोषणा करी है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। त्रिपुरा, नागालैंड, हरियाणा या फिर उत्तराखंड, यानी कि अगर इस स्टेट के जो भी व्यक्ति हैं जिन्होंने किसी भी प्रकार का कोई भी पद्म पुरस्कार जीता है तो उनको दस हजार रुपये मासिक पेंशन दी जाएगी। आपको बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। वेरी गुड, नागालैंड नहीं है, हरियाणा है, हरियाणा राइट आंसर आपका रहेगा हरियाणा। मनोहर लाल खट्टर यहाँ के सीएम है, बिल्कुल हरियाणा इसका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, सबको आंसर करना है। यहाँ से सारी चीजें ध्यान रख लीजिएगा। आपका जो भारत रत्न है ये फर्स्ट रैंक पे आता है, फिर आपके पद्म पुरस्कार में पद्म विभूषण, पद्म भूषण और फिर आता है पद्म श्री आता है, ठीक है। ICC player of the month मई 2023 में किसे चुना गया है? आपको बताना है। ICC player of the month, ये मई की बात कर रहे हैं, इसमें किसको चुना गया है, ये इसका आंसर कर दीजिएगा कि राइट आंसर क्या होगा। Yes, very good very good, Harry Tector जो है इनको चुना गया है। सी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, हम जो इस रिवीजन ही क्लास लगा रहे हैं तो ज़्यादा हम लोग डिटेल से नहीं चलेंगे, प्रश्न बहुत ज़्यादा है, समय बहुत कम है, कोशिश है कि आपके सारे क्वेश्चंस कवर हो जाएं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखिएगा, अगर महिला की बात करेंगे तो ये आपकी थाईलैंड की खिलाड़ी है थिपेचा पुंतथावोंग, ठीक है, पुथावोंग ये महिला है जिनको आईसीसी प्लेयर ऑफ द महिला मतलब मंथ का खिताब दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, फीफा अंडर 20 विश्व कप 2023 किस देश ने जीता है? इटली, इजराइल, उरुग्वे या फिर अर्जेंटीना? कौन सा है? फीफा अंडर 20, अंडर 20 विश्व कप है 2023 का खिताब किसने जीता है? और ऐसा ये पहली बार भी हुआ है। यस, राइट आंसर क्या रहेगा? उरुग्वे जो है इसके द्वारा इस खिताब को जीता गया है और ये पहली बार हुआ है कि उरुग्वे ने इस खिताब को जीता है। डन, एक बार आंसर करोगे मैं तब भी पहचान जाऊंगी। जी ट्वेंटी देशों के सुप्रीम ऑडिट इंस्टीट्यूशंस का दूसरा शिखर सम्मेलन कहाँ पर शुरू हुआ? गोवा, कर्नाटक, केरल या फिर आंध्र प्रदेश। और अगर आप इसकी पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारे Telegram channel prep and crack 2.0, ठीक है, 2.0 वाले जहां पे देख रहे हैं उस चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, या फिर prep n crack ऑफिशियल्स, आप इन दोनों में से किसी भी चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको क्लासेस की जो पीडीएफ है वो अवेलेबल हो जाएंगे। ओके, राइट आंसर आपका क्या रहेगा? गोवा के अंदर इसका आयोजन किया गया था, ठीक है, बिल्कुल। नेक्स्ट देखिएगा, आपको यहाँ पे बताना है राजस्थान के किस जिले में वंचित बालिकाओं और महिलाओं को सॉफ्टवेयर प्रोग्रामिंग सिखाने के लिए एक नया अभियान कार्यक्रम यहाँ पे अभिलाषा शुरू किया गया है। आपको बताना है इस अभिलाषा कार्यक्रम की शुरुआत कहाँ से की गई है। यस, Very good very good. Right answer क्या रहेगा? उदयपुर से इसकी शुरुआत की गई है। कौन सा कार्यक्रम है? अभिलाषा कार्यक्रम। जो भी महिलाएं हैं, बालिकाएं हैं, उनको क्या सिखाया जाएगा? सॉफ्टवेयर प्रोग्रामिंग सिखाई जाएगी, उनको स्किल्ड किया जाएगा, यानी कि उनके अंदर स्किल को डेवलप किया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, दसवीं पास होना चाहिए और अट्ठाईस वर्ष से कम उनकी आयु होनी चाहिए। विश्व की प्रसिद्ध ट्रेवलर मैगजीन ने देश के इस कस्बे को विश्व के खूबसूरत छोटे कस्बों में शामिल किया है। ये वर्ल्ड की बात हो रही है, कौन सा है? एक ट्रेवलर मैगजीन है, इसे छोटे कस्बों की कैटेगरी में इसको बहुत अच्छे या फिर एक अच्छे कैटेगरी में इसको नॉमिनेट किया है, रखा है। आपको बताना है कि राइट आंसर क्या होगा। Very good very good. कौन सा है? मंडावा। और ये कहाँ पे है? झुंझुनू में है। यहाँ की जो इमारतें हैं, यहाँ की जो हवेलियाँ हैं वो बहुत शानदार, ठीक है, और इसी वजह से इसको सबसे छोटे खूबसूरत कस्बों के अंदर शामिल किया गया है। हाल ही में सर्बियन ट्रॉफी 2023 का खिताब किसने जीता है? ये आपको बताना है, कौन सा है सर्बियन ट्रॉफी, इसका खिताब किसने जीता है। और जिन्होंने अभी तक सेशन को लाइक और शेयर नहीं किया है वो सेशन को लाइक और शेयर भी कर दीजिए। हाँ जी, इसका राइट आंसर क्या होगा? एंडी मरे जो है काफी लंबे समय के बाद, लगभग छह से सात साल का गैप आया, उसके बाद उन्होंने अपना ये खिताब जीता है। कौन सा? सर्बियन ट्रॉफी। तो ध्यान रखिएगा एंडी मरे इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। सेवन इयर्स में ये इन्होंने अभी काफी लंबे समय के बाद, सात सालों के बाद इन्होंने ये खिताब जीता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, हाल ही में एडीबी और किस भारतीय राज्य के बीच में बागवानी को बढ़ावा देने के लिए 130 मिलियन डॉलर का जो ऋण है उसके ऊपर हस्ताक्षर हुआ है। अब ये जो बैंक्स होते हैं जो हमें लोन देते हैं ना, जो पर्टिकुलर किसी स्टेट को लोन देते हैं मिलियंस में बहुत सारे पैसे, तो ये ऐसे फ्री में नहीं देते हैं, यहाँ पे ये लोग ऋण भी लेते हैं, ठीक है। तो इसीलिए ऐसा नहीं कि हमें लगे कि फ्री में मिल रहा है, फंडिंग जब भी होती है तो कहीं ना कहीं उसको लोन भी देना पड़ेगा, उनकी हिस्सेदारी हो जाती है। तो राइट आंसर आपका रहेगा हिमाचल प्रदेश, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में एडीबी यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक और यहाँ की सरकार के मध्य पर्टिकुलर 130 मिलियन डॉलर के ऊपर समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं बागवानी को लेकर। हाँ जी, ठीक है। नेक्स्ट देखो, यहां से नेक्स्ट देखिएगा, जून 2023 में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री सिल्वियो बर्लुस्कोनी का निधन हो गया है? आपको बताना है ये कहाँ के थे। प्लीज आप अपनी वीडियो की क्वालिटी को बढ़ाएं, जिनको देखने में दिक्कत हो रही है, कोई भी इशू चल रहा है, आप अपनी सेटिंग में जाएं और क्वालिटी को इम्प्रूव करें तो डेफिनेटली आपको सही से दिख जाएगा। तो ये कहाँ के थे? इटली के थे और इनका निधन हो गया है। तो राइट आंसर है एक नंबर ऑप्शन। इटली के पूर्व प्रधानमंत्री थे, यानी कि पहले के कोई प्रधानमंत्री थे, उनका हाल ही में निधन हुआ है। ऑपरेशन अमानत का संबंध बता दीजिए। ऑपरेशन अमानत, इसका आपको आंसर बताना है। ऑपरेशन अमानत का संबंध बताइएगा कि किससे है।
यस, राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल रेलवे सुरक्षा बल जो है आरपीएफ इसी से संबंधित है। अगर कोई व्यक्ति अपना सामान भूल जाता है तो इस ऑपरेशन के जरिए उस व्यक्ति को अपना सामान पहुंचाया जाएगा, या फिर सामान गुम हो जाता है उस सामान को भी यात्री तक पहुंचाया जाएगा और इसी के लिए अमानत जो ऑपरेशन है उसको शुरू किया गया है। फोर्ब्स की ग्लोबल 2000 की सूची में रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की रैंक क्या है? 45, 48, 50 या फिर 52? क्या मैं पानी ले आऊं? यस, देखिए आपसे पूछा गया था फोर्ब्स की ग्लोबल 2000 की सूची में रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की कौन सी रैंक है, तो रैंक है फोर्टी फिफ्थ रैंक है। आपका एक नंबर ऑप्शन जो है यहाँ से सही हो जाएगा। रिलायंस इंडस्ट्रीज किसकी है? तो मुकेश अंबानी की कंपनी है, ठीक है। रिलायंस है, रिलायंस जियो, आपका जो जियो सिनेमा, ये जो जियो वाला है आपका, ये पूरा ये सब किसका है? आपके मुकेश अंबानी का है, ठीक है। तो ये सारी बातें अच्छे से ध्यान रखिएगा। इसमें जो आपका स्टेट बैंक है उसकी रैंक सत्तरवीं है, एच डी एफ सी की बैंक एक सौ अट्ठाईसवीं है, आई सी आई सी आई की एक सौ तिरसठवीं है और टाटा कंसल्टेंसी जो है उसकी जो रैंक है वो है आपका तीन सौ सत्तासीवीं, ठीक है। और आपका जो रिलायंस इंडस्ट्री है इसकी रैंक है फोर्टी फिफ्थ। विश्व रक्तदाता दिवस कब मनाया जाता है, यानी कि वर्ल्ड ब्लड डोनर डे हम कब मनाते हैं? तेरह जून, बारह जून, चौदह जून या फिर नौ जून। इसका आंसर कीजिएगा कि क्या होगा। यस यस वेरी गुड। कब मनाते हैं? चौदह जून को हम लोग ये दिवस मनाते हैं। और ध्यान रखिएगा इस दिन लोगों को अवेयर किया जाता है कि ब्लड को डोनेट करना चाहिए। अगर आपके अंदर भी अच्छा खासा ब्लड है तो आप डोनेट करें। अगर बारह से ऊपर है, लड़कों में तो ऑब्वियसली देखो ज़्यादा ही होता है तो वो तो कर सकते हैं। अगर लड़कियों में बारह से ऊपर है तो आप भी ब्लड डोनेट कर सकते हैं। ब्लड डोनेशन से होगा क्या, आपके अंदर नया खून बनेगा और उससे बीमारियाँ कम लगने के चांसेस होते हैं। तो इसीलिए आपका जो बॉडी का सर्कुलेशन है वो भी काफ़ी अच्छा हो जाएगा, इसीलिए ब्लड डोनेट करना चाहिए, ठीक है। तो चौदह जून को ये दिन मनाया जाता है, लोगों को अवेयर किया जाता है। यहाँ से देखिएगा, give blood give plasma share life share often, ठीक है। ये पर्टिकुलर इस साल दो हज़ार तेईस की थीम रखी गई है। किस राज्य के इशाद आम को जीआई टैग मिला है, ये आपको बताना है। किस राज्य के इशाद आम को जीआई टैग मिला है? चलो देखो, इशाद आम को जीआई टैग मिला है तो कर्नाटक इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। डी नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सी और डी, ठीक है, यहाँ पे राइट आंसर रहेगा कर्नाटक। नेक्स्ट देखिएगा, उत्तर कन्नड़ का ये जो इशाद आम है ये काफी फेमस है, इसको जीआई टैग दिया गया है। अभी हाल ही में जो भी हमारे जीआई टैग मिले हैं वो काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे, उनको अच्छे से ध्यान रखिएगा, ठीक है। पहले जनजातीय खेल महोत्सव दो हज़ार तेईस का आयोजन कहाँ पे किया गया है? ये पहली बार हुआ है कि हमने यहाँ पे जनजातीय खेल महोत्सव का आयोजन किया है। कहाँ किया गया, इसका आपको आंसर करना है।
चलिए राइट आंसर यहाँ पे रहेगा उड़ीसा। उड़ीसा के अंदर इस प्रकार का यहाँ से पहले जनजातीय खेल का आयोजन किया गया। आपका डी नंबर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा, बच्चों के इतने अजीब अजीब से क्वेश्चंस होते हैं कि उनको देख के मतलब हंसी बहुत आती है। चलो यहाँ से ये सारी चीजें ध्यान रखिएगा। एफ एस एस ए आई यानी कि food safety standard authority of India के द्वारा किस रेलवे स्टेशन को ईट राइट स्टेशन परमानंद का दर्जा दिया गया है? आपके पास ऑप्शन है, देखें और बताइए कि राइट आंसर क्या होगा। जल्दी से क्लास को शेयर करें एंड लाइक करें। ये जो सेशन है इसमें हम लोग रिवीजन कर रहे हैं पंद्रह दिनों का। लगभग हमने कितना, अभी हमें एक घंटा भी नहीं हुआ है ना, कितना टाइम हुआ है, आठ बज के एक मिनट, यानी कि हमें एक घंटा भी नहीं हुआ है और हमने सेवेंटी फोर क्वेश्चंस कर लिए। नॉट बैड, ठीक है। रिवीजन बहुत अच्छे से हो जाएगा आप लोगों का कम समय के अंदर। राइट आंसर है गुवाहाटी रेलवे स्टेशन और ये नॉर्थ ईस्ट का ऐसा पहला रेलवे स्टेशन बन जाएगा जिसको ईट राइट स्टेशन का दर्जा दिया गया है। तो ऐसा पूछा जा सकता है नॉर्थ ईस्ट का पहला ऐसा स्टेशन कौन सा है जिसे एफ एस एस ए आई के द्वारा ईट राइट स्टेशन का दर्जा दिया गया है। तो राइट आंसर रहेगा गुवाहाटी रेलवे स्टेशन। नेक्स्ट देखिएगा, अमेरिका का इकबाल मसीह पुरस्कार किसने जीता है? आपको देखना है और इसका आंसर करना है। कौन सा? इकबाल मसीह पुरस्कार, ठीक है। इकबाल मसीह पुरस्कार वैसे पाकिस्तानी लड़का था, ठीक है, और बाल श्रम के तहत इसकी डेथ हो जाती है। आपको बताना है और उसके बाद से अमेरिका के द्वारा इकबाल मसीह पुरस्कार दिया जाता है। बाल श्रम निषेध दिवस की हमने बात करी थी, उसी दिन के उपलक्ष्य में इस पुरस्कार को दिया जाएगा। और ललिता नटराजन जो है, जो इस फील्ड में काम कर रही हैं, इन्होंने इस पुरस्कार को जीता है। यस, नहीं, सी नंबर सही होगा, ललिता नटराजन। यस, ललिता नटराजन, बिल्कुल, इनको हमने बहुत बार कवर किया था। चलिए, बिल्कुल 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 ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट आपके पास है, ये है ललिता नटराजन। नेक्स्ट देखिएगा, भारतीय नौसेना के चौथे सर्वे वेसल लार्ज युद्धपोत संशोधक को कहां से लॉन्च किया गया है? मुंबई, विशाखापट्टनम, चेन्नई या फिर सूरत। आपको बताना है कौन सा है चौथा सर्वे वेसल लार्ज युद्धपोत है, यानी कि इससे पहले हमारे पास तीन और भी हम लॉन्च कर चुके हैं, ये चौथा है और इसका नाम क्या है? संशोधक है। तो ध्यान रखिएगा इसको हमने कहाँ से लॉन्च किया है? चेन्नई से हमने इसको लॉन्च किया है। यस, आपका यहाँ पे सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा, अंडर 17 एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 में भारत ने कुल कितने मेडल जीते हैं? 30, 24, 40 या फिर अट्ठावन। कौन सा है? अंडर 17 एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में भारत के द्वारा कुल कितने मेडल जीते गए हैं, ये आपको बताना है। अरे वाह, आंसर्स आ रहे हैं विश्वजीत, उसके अलावा प्रियंका, सिद्धार्थ, निधि, किंशु, माही, दिलराज। यस yes, इसका राइट आंसर रहेगा 24 मेडल जीते गए हैं। आपका बी नंबर ऑप्शन यहाँ से बिल्कुल सही हो जाएगा। कितने मेडल जीते हैं? 24 जीते हैं। किसके अंदर? अंडर 17 एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप के अंदर। ठीक है 2023 में इसका आयोजन हुआ था। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट आपके पास है राजस्थान का सबसे बड़ा ट्रोमा सेंटर कहाँ पे बनाया जाएगा? AIIMS Jodhpur, SMS Jaipur, AIIMS Udaipur या फिर अपेक्स जयपुर। कौन सा ट्रोमा सेंटर? यहाँ पे क्या किया जाता है, जो भी घायल या एक्सीडेंट, जिनका भी एक्सीडेंट होता है या जो भी व्यक्ति घायल हो जाता है तो उसको यहीं पे शिफ्ट किया जाता है। तो उसी के लिए ही हम एक ट्रोमा सेंटर बना रहे हैं। ऐसा नहीं कि पहले नहीं है, पहले भी है, बट अब ये राजस्थान का सबसे बड़ा होगा और इसका निर्माण कहाँ पे किया जाएगा? एम्स जोधपुर के अंदर। बिल्कुल वेरी गुड, कहाँ पे? एम्स जोधपुर के अंदर, बिल्कुल सही है। एक नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है, वेरी गुड। यस, मतलब याद है ना सब कुछ। चलो नेक्स्ट देखिएगा, यहाँ से ध्यान रखना है, गवर्नर ऑफ द ईयर 2023 का अवार्ड किसे दिया गया? शक्तिकांत दास, अर्जित पटेल, सॉरी उर्जित पटेल, एन के सिंह या फिर अरविंद पनगड़िया। आपको बताना है गवर्नर ऑफ द ईयर। ठीक है, सेंट्रल बैंकिंग से एजेंसी है, इनके द्वारा पर्टिकुलर जितने भी हमारे जो भी देश हैं उनके जो भी सेंट्रल बैंक्स होते हैं उनके ऊपर कंट्रोल करना और ये देखना कौन किस प्रकार से अपनी जो नीतियां हैं उनको संचालित कर रहा है, और उसी के द्वारा इस अवार्ड को दिया गया है। किसने जीता है? शक्तिकांत दास, क्योंकि ये हमारे आरबीआई के गवर्नर हैं और इनको ये गवर्नर ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया है। यस, नेक्स्ट देखिएगा। ठीक है, सेंट्रल बैंकिंग ये दुनिया भर में पर्टिकुलर जो भी हमारे सेंट्रल बैंक है उनके ऊपर कंट्रोल करने का काम करती है और 2015 में जो रघुराम राजन है उनको भी ये अवार्ड दिया जा चुका है। अरुण पोल ऐप किस राज्य में लॉन्च किया गया है? अरुण पोल आपको बताना है। जल्दी से क्लास को शेयर करें, जल्दी से क्लास को शेयर करें और लाइक करें। बिल्कुल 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 25 में हमारे गवर्नर हैं। ठीक है, यस, कुछ कुछ बच्चे हैं जो काफी पुराने स्टूडेंट्स हैं, देख के अच्छा लगता है। यस, क्लासेस को कंटिन्यू कीजिए। यहाँ पे देखिएगा अरुण पोल जो है ये अरुणाचल प्रदेश से संबंधित है। अरुण पोल यानी कि अरुणाचल प्रदेश, पोल का मतलब पुलिस से संबंधित है। आपको कहीं पे कुछ भी थाने में जाने की जरूरत नहीं है, आपको कोई एफआईआर करवाना है या कोई भी डॉक्यूमेंट चाहिए जो पुलिस के तहत है तो आप यहाँ से बैठे इस ऐप के थ्रू ही करवा सकते हैं, यानी कि आपको थाने जाने की जरूरत नहीं है। राइट आंसर है अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, नेक्स्ट देखो, हाल ही में जारी कम्युनिटी स्पिरिट इंडेक्स 2023 में किस शहर को दुनिया का सबसे अमित्र शहर बताया गया है? इसको देखिएगा और इसका आंसर कीजिएगा कि क्या रहेगा। जिस आंसर करो, मैं पानी लेके आ रही हूँ।
एक मिनट, हम्म हम्म यस, अब यहाँ पे देख लीजिएगा, मतलब कि कई लोग होते हैं ना जो बड़े बड़े शहरों में क्या होता है कि लोग अपने आप से मतलब रखते हैं, उनको ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, इवन वो ये भी नहीं जानते कि साथ वाले में रहता कौन है। तो ये इसी कैटेगरी में लगभग कौन मित्र है कौन अमित्र है, यानी कि किसी को किसी के होने ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, और कोई फ्रेंडली होना यानी कि अगर उसको कोई भी छोटी मोटी दिक्कत है तो हेल्प कर देना ना जानते हुए भी, कुछ इस तरीके का यहाँ पे बात है, ठीक है। देखिएगा तो यहाँ पे जो ये इंडेक्स जारी किया गया है इसके अंदर जो घाना है ये आपका सबसे अमित्र कैटेगरी में आता है। और ध्यान रखिएगा नई दिल्ली और मुंबई जो है ये जो हमारे हमारे भारत की जो कंट्री, भारत की जो ये पर्टिकुलर जगह है नई दिल्ली और मुंबई, ये भी अमित्र की कैटेगरी में है, ठीक है, ये भी आपके अनफ्रेंडली हैं, तो ध्यान रखिएगा। और इसकी अगर बात करते हैं कौन फ्रेंडली कैटेगरी में आता है, तो टोरंटो जो है ये फर्स्ट रैंक पे है। अगर फ्रेंडली की बात करेंगे टोरंटो है, सिडनी है, न्यूयॉर्क। और अगर हम लोग अनफ्रेंडली की बात करेंगे तो घाना है, मैक्सिको है, मुंबई और नई दिल्ली। समझ गए, मित्र और अमित्र। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, यहाँ से आपको ध्यान रखना है, कुछ हमने यहाँ पे नियुक्तियां करी हैं, आपको इनको खुद को ही रीड करना है, आप इनको देखें, आप चाहें तो इनका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी रहेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, मध्य प्रदेश का कौन सा जिला हर घर जल जिला बन गया है? भोपाल, नर्मदापुरम, जबलपुर या फिर निवाड़ी। अभी हमने देखा ना हर घर जो जल ये मिशन है इसको डब्ल्यू एच ओ ने भी काफी सराहा है और यहाँ से पर्टिकुलर कंटिन्यू चल रहा है जहाँ पे नल के जरिए लोगों को पानी प्रोवाइड किया जाएगा। और यहाँ पे जो निवाड़ी जिला है ये एक ऐसा जिला बन गया है जहाँ पे सबको हर घर जल पहुंचाया जा चुका है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा कहाँ का है, तो ये है आपके एमपी का है। चलिए ये तो आपके दूसरा जिला है, इससे पहले एमपी का ही बुरहानपुर था जिसमें लगभग जितने भी यहाँ पे गांव आते हैं उन सभी को पानी पहुंचाया जा चुका है। तो इसकी शुरुआत यहाँ पे किया गया है 2019 में इसकी शुरुआत की गई और लक्ष्य रखा गया है कि 2024 तक जितने भी हमारे गांव हैं वहां पे हम लोगों को सभी घरों में जल को पहुंचाना है, ठीक है। एप्सन इंडिया ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? रश्मिका मंदाना, रणवीर सिंह, आलिया भट्ट या फिर महेंद्र सिंह धोनी। कौन सा ऐप, कौन सा ये कंपनी है? एप्सन इंडिया, ये एक प्रिंटर की कंपनी है और ध्यान रखिएगा इसने किसको बनाया है? यस यस यस, हाँ जी, इसका राइट आंसर है आपकी रश्मिका मंदाना। रश्मिका मंदाना जो है इन्हें क्या बनाया गया है? इन्हें ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, ठीक है, और प्रिंटर के ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, ठीक है, ये थोड़ा सा ध्यान रख लीजिएगा। नेक्स्ट देखो, रक्षा मंत्रालय ने किस देश से प्रीडेटर ड्रोन सौदे को मंजूरी दे दी है? जापान, रूस, ब्राजील या फिर अमेरिका? <clears throat> यस, यहाँ पे देखिएगा कि आपका जो रक्षा मंत्रालय है, हमने क्या किया, समझौता किया है किसके साथ? रशिया के साथ किया है, क्योंकि इससे पहले भी हमने इनसे ड्रोन लिए हुए हैं। अभी हम कौन सा लेने जा रहे हैं? प्रीडेटर ड्रोन लेने जा रहे हैं, ठीक है। तो इसके लिए हमने अमेरिका के साथ रक्षा समझौते पर हस्ताक्षर भी किए हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें ध्यान रखिएगा। हाल ही में किस राज्य में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का उप कार्यालय यानी कि सब ऑफिस खोला गया है? ऐसे तो जनरली हमारे जितने भी स्टेट हैं उनकी कैपिटल्स के अंदर ये जो आपके जो रिजर्व बैंक है उसकी जो शाखा है उसको ओपन किया जाता है, परंतु अभी कहाँ पे खोला गया है? सिक्किम, नागालैंड, असम या फिर त्रिपुरा? इसका आप लोग आंसर कीजिएगा कि क्या रहेगा। <clears throat> इसका आपको आंसर करना है नागालैंड, ठीक है। नागालैंड जो है यहाँ पे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का उप कार्यालय खोला गया है। डन, क्या इतनी बातें क्लियर हो रही है? यस, बी नंबर ऑप्शन सही है, वेरी गुड। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट आपके पास है, ये सारी चीजें ध्यान रखिएगा। ये हमारा एक रिजर्व बैंक है, यानी कि जितने भी हमारे बैंक हैं उन सभी के ऊपर कंट्रोल करने का काम करता है। इसे बैंकों का बैंक भी बोला जाता है। 1935 में इसका गठन किया गया और, और उन्नीस सौ उनचास में इसका राष्ट्रीयकरण कर दिया गया था। और इसका जो मुख्यालय है मुंबई महाराष्ट्र के अंदर। गवर्नर है कौन? शक्तिकांत दास हैं, ठीक है। चलो, हाल ही में कुछ निधन हुए हैं, जैसे कि कॉर्मेक मैकार्थी, ये पुलित्जर पुरस्कार विजेता और उपन्यासकार हैं, इनका निधन हो गया है। सिल्वियो बर्लुस्कोनी, ये हमने देखा था इटली के पूर्व प्रधानमंत्री जिनका निधन हुआ। गीतांजलि अय्यर, ये डीडी की इंग्लिश एंकर थी जिनका भी हाल ही में निधन हुआ है। गूफी पेंटल, ये एक एक्टर थे जिनका निधन हुआ। वेद कुमारी घई, संस्कृत की ये आपके विद्वाता थी या विद्वान थी जिनका निधन हुआ है, जम्मू कश्मीर से संबंध। टीना टर्नर की बात करेंगे तो मशहूर सिंगर, और आपके शरद बाबू, ये एक अभिनेता थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है। तो जितने भी निधन हुए हैं इंपॉर्टेंट प्रश्न बनते हैं। अगर कोई बहुत ज्यादा खास पर्सनैलिटी है तो उनके निधन से लेकर प्रश्न आपसे जरूर पूछा जाता है। इंडियन ऑयल कॉर्प ने किस राज्य में विमानन ईंधन संयंत्र स्थापित करने के लिए लेंजा जेट के साथ साझेदारी करी है? यहाँ पे कौन सा, यहाँ पे पर्टिकुलर फ्यूल बनाने की कोशिश की जा रही है जो विमान के अंदर डलेगा, यानी कि जो आपके एरोप्लेन है उनके अंदर, ताकि जो आपके दूसरा फ्यूल डलता है कार्बन इमिशन करेगा तो उसको थोड़ा कम किया जाए ताकि सेफ रहे और हमें दूसरों से आयात भी नहीं करना पड़े। तो इसके लिए हमने क्या किया है, लेंजा जेट के साथ मिलकर एक साझेदारी करी है कि हम यहाँ पे जो क्या करेंगे, विमानन ईंधन संयंत्र स्थापित करेंगे। और ये कहाँ किया जाएगा, हरियाणा के अंदर किया जाएगा। बी नंबर ऑप्शन आपका यहाँ से बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। Very good, wow good.
गुड गुड गुड। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट यहाँ से है किस राज्य की पांच इमारतों और संरचनाओं को अंतर्राष्ट्रीय ग्रीन एप्पल पुरस्कार से नवाजा जाएगा, यानी कि इसके लिए चुना गया है। आपके पास ऑप्शन है त्रिपुरा, मेघालय, कर्नाटका या फिर तेलंगाना, ठीक है। आपको बताना है कौन से राज्य की ऐसी पांच इमारतें हैं जिनको यहाँ पे ग्रीन एप्पल अवार्ड के लिए चुना गया है, ठीक है। यस, आपको बताना है 84 नंबर का क्वेश्चन का आंसर, किसका राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल तेलंगाना। तेलंगाना के पांच यहाँ पे पर्टिकुलर इमारतें हैं जिनको चुना गया है, ठीक है। जैसे कि एक तो है मौजम जाही मार्केट, इसको विरासत, विरासत कैटेगरी के अंदर। दुर्गम चेरुवु, ये जो आपका केबल ब्रिज है इसको चुना गया। बी आर अंबेडकर तेलंगाना राज्य जो सचिवालय है उसको चुना गया। उसके अलावा एक पर्टिकुलर मार्केट है जो हैदराबाद के अंदर है, इसको चुना गया। और आपका यदाद्री मंदिर, ठीक है, इसको यहाँ पर चुना गया है। तो ये यहाँ पे पांच इमारतें हैं जिनको ग्रीन एप्पल अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया है। अब किस किस को अवार्ड मिलेगा, जब भी मिलेगा तो हम आपके साथ साझा जरूर करेंगे। किस योजना के तहत श्रमिक और स्ट्रीट वेंडर को अस्पताल में भर्ती होने पर राज्य सरकार सहायता देगी? तो ये राजस्थान की बात हो रही है। राजस्थान सरकार जो है, अगर कोई भी स्ट्रीट वेंडर है, कोई भी आपके यहाँ पे श्रमिक है, अगर वो हॉस्पिटल के अंदर एडमिट हो रहा है या उसके घर वालों में से कोई एडमिट हो रहा है और वो काम नहीं कर पा रहा, तो कौन सी योजना के तहत उसको सहायता दी जाएगी, ये आपको बताना है। यस, राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल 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 चिरंजीवी श्रमिक संबल योजना, इसके तहत पर डे दो सौ रुपये दिए जाएंगे और एक हफ्ते तक दिए जाएंगे। तो ये बातें आपको अच्छे से ध्यान रखनी है। नेक्स्ट देखिएगा, जून 2023 में जारी ग्लोबल स्लेवरी इंडेक्स में सबसे कम प्रसार वाले देशों में शीर्ष स्थान पर कौन है? स्विट्जरलैंड है, नॉर्वे है, जर्मनी है या फिर भारत है। यानी कि स्लेवरी क्या होता है? गुलामी, ठीक है, गुलामी इंडेक्स निकाला गया है। आपसे पूछा गया है फर्स्ट रैंक पे कौन है सबसे कम प्रसार वाले देशों में, यानी कि यहाँ पे सबसे ज्यादा जो स्लेवरी है वो नहीं है। यहाँ पे ना पहले एक जारी की गई थी रिपोर्ट, उसके बाद में थोड़ा सा डिटेल्ड में रिपोर्ट जारी की गई है, उसी से हमें ये थोड़ा ध्यान रखना है। स्विट्जरलैंड यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। इसको थोड़ा सा देख लेते हैं क्या ये कहता है। देखिएगा, मॉडर्न स्लेवरी के अगर हाई आपका जो हाईएस्ट है प्रसार वाले देश, यानी कि जहां पे आपको स्लेवरी या गुलामी बहुत ज्यादा देखने को मिलेगी, यानी कि लोग गुलाम बना के रखते हैं ना, बंधुआ मजदूरी टाइप, ये सारी चीजें इसके अंदर आती हैं। तो फर्स्ट रैंक पे है उत्तर कोरिया, इरिटिया, मॉरिटानिया या फिर सऊदी अरब, और आपका कौन सा है? तुर्की है। बट ये है जिनके अंदर आपको स्लेवरी सबसे ज्यादा देखने को मिलेगी। अगर बात करते हैं सबसे कम प्रसार वाले देश, यानी कि यहाँ पे आपको ज्यादा नहीं देखने को मिलेगी, सबसे कम देखने को मिलेगी, तो स्विट्जरलैंड, नॉर्वे और जर्मनी। और अगर बात करेंगे कि सबसे ज्यादा आबादी होने के बावजूद वहां पे सबसे ज्यादा कहाँ देखने को मिलेगी, तो भारत में चीन और पाकिस्तान। आबादी बहुत ज़्यादा है और यहाँ पे आपने देखा भी होगा कि गुलाम बना के रखा जाता है।
मतलब स्लेवरी का मतलब क्या होगा, आप उनसे काम तो करवा रहे हैं, अपने पास रख रहे हैं, उतना पेमेंट भी नहीं किया जाएगा, उतने आप उसको वेजेस भी नहीं देंगे, तो जस्ट आपने उसको क्या किया है, गुलाम बना के रखा है। और इसी बेसिस पे जो सर्वे किया गया उसमें सबसे ज़्यादा आबादी वाले देशों में सबसे अधिक संख्या में स्लेवरी कहाँ पे देखने को मिलती है, भारत के अंदर देखने को मिलती है। जी ट्वेंटी कंट्रीज की बात करेंगे उनमें भी सबसे ज़्यादा कहाँ देखने को मिलेगी, इंडिया के अंदर ही देखने को मिलेगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, एशिया कप क्रिकेट 2023 का आयोजन पाकिस्तान के अलावा किस देश में किया जाएगा, ये आपको बताना है। चलिए इसका आप लोग आंसर कीजिएगा कि क्या होगा। एशिया कप क्रिकेट 2023 का आयोजन पाकिस्तान के अलावा किस देश में किया जाएगा, श्रीलंका, बांग्लादेश, भारत या फिर अफगानिस्तान। तो कहाँ होगा, श्रीलंका के अंदर होगा और हमारा कोई भी मैच पाकिस्तान के अंदर नहीं होगा। फाइनल जो है, फिनाले जो है, ये भी कहाँ पे रहेगा, श्रीलंका के अंदर ही होगा। राइट आंसर है आपका श्रीलंका और पाकिस्तान दोनों के अंदर एशिया कप क्रिकेट 2023 का आयोजन किया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, यहाँ से सारी चीजें ध्यान रख लीजिएगा। और सबसे ज्यादा भारत इसने जीता है और श्रीलंका ने छह बार और पाकिस्तान ने दो बार इसको जीता है। हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी कहां पर कांग्रेस की संयुक्त बैठक को दो बार संबोधित करने वाले पहले भारतीय बनेंगे? अभी ये हाल ही में दो दिन पहले तक कहां पे थे, अमेरिका के दौरे पर थे। और यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ये यहाँ की जो संसद है उसको संबोधित करने वाले, दो बार संबोधित करने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री बन जाएंगे। और ये उनकी पहली स्टेट विजिट भी थी, क्योंकि यहाँ के जो आपके राष्ट्रपति हैं जो बाइडेन अमेरिका के, उन्होंने स्पेशली इनवाइट किया है किसको, हमारे पीएम मोदी साहब को। अगर कोई भी राष्ट्र का अध्यक्ष किसी दूसरे राष्ट्र के अध्यक्ष को इनवाइट करता है तो उसे स्टेट विजिट कहा जाता है। डन। तो ये कैसी है, स्टेट विजिट है। आपका सी नंबर ऑप्शन यहाँ से सही हो जाएगा। वेरी गुड। नेक्स्ट देखिएगा, हाल ही में आरएसएल क्रिस्टोफर ब्लेंड पुरस्कार 2023 किसने जीता है? तो ये भी आपके साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। बिल्कुल योग दिवस पे गए थे, ठीक है। <clears throat> चलिए यहां से देखिएगा, पैटरसन जोसेफ जो है इनको आरएसएल यानी कि royal <clears throat> royal society of literature, इसके क्रिस्टोफर ब्लेंड पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया है। और ध्यान रखिएगा ये भी क्या है, एक साहित्यकार ही है, लेखक ही है। नेक्स्ट देखिएगा, यहाँ से नेक्स्ट आपका बन रहा है Nehru memorial museum and library society कहाँ पर है, जिसका नाम बदलकर प्रधानमंत्री संग्रहालय और लाइब्रेरी सोसाइटी कर दिया है। अभी हाल ही में बहुत सारे नाम बदले गए हैं पूरे देश के अंदर, तो जो जो नाम बदला गया है वो इंपॉर्टेंट रहेगा, प्रश्न यहाँ से जरूर बनेगा। आपको इस प्रश्न का आंसर करना है कि ये जो नाम बदला गया है, पहले नाम क्या था, Nehru memorial museum and library society, अब इसका नाम बदल दिया गया है और ये कहाँ पर है, तो ये नई दिल्ली के अंदर है। एक नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। हाँ जी, very good very good. Next देखो, नेक्स्ट यहाँ से प्रश्न बन रहा है यूएनजीए ने शहीद शांति सैनिकों के लिए स्मारक दीवार बनाने के प्रस्ताव को अपना लिया है और ये प्रस्ताव किस देश के द्वारा रखा गया था? अब यहाँ पे जो यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली है यह आपकी कुछ ना पीस कीपर्स को रखती है, यानी कि शांति सेना सॉरी शांति जो सैनिक होते हैं, मतलब कि जितने भी इसके अंदर कंट्रीज है वहां से कुछ सेना को यहाँ पे बुलाया जाता है और उनको कुछ ऐसे एरिया के अंदर तैनात किया जाता है जहाँ पे युद्ध की स्थिति होती है या बहुत सारी और स्थितियां, यानी कि युद्ध को शांत करने के लिए, और इसी वजह से इनको फिर जब भेजा जाता है तो उनको शांति कीपर कहा जाता है। यहाँ पे इंडिया के द्वारा इसको प्रस्ताव रखा गया था कि जो भी शांति कीपर जो शहीद हो जाते हैं उनके लिए एक आप मेमोरेबल एक वॉल बनाएं और जहां पे उनका नाम वगैरह अंकित हो, और इस प्रस्ताव को यूएनजीए के द्वारा अपना लिया गया है। डन। नेक्स्ट देखिएगा, रिलायंस तीरा ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? सुहाना खान, कियारा आडवाणी, करीना कपूर खान या फिर सभी को? बस इतनी देर में बस अब बाय। चलो हाँ जी बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पे क्या रहेगा, ध्यान रखिएगा सभी को ही बनाया गया है। रिलायंस तीरा जो है ये आपके रिलायंस की ही कंपनी है जो आपके मेकअप और ब्यूटी प्रोडक्ट से रिलेटेड है, तो इन तीनों को क्या बनाया गया है, इसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, हाल ही में अरब सागर में सबसे लंबे जीवन काल वाला चक्रवात कौन सा बना है? मुरासु, घूर्णी, बिपरजॉय या फिर मैंड्रेस? इसका आप लोगों को आंसर करना है। और एक मिनट मैं बैटरी को चेंज कर लूं, एक मिनट एक मिनट रुको, चलो एक बार चलने दो इसी को ही। बिल्कुल बिल्कुल, बिपरजॉय, इसका नामकरण किसने किया है? बांग्लादेश ने। कहाँ से उत्पन्न हुआ है? अरब सागर से इसकी उत्पत्ति हुई है। राइट आंसर आपका रहेगा सी नंबर। काफी लंबे समय तक चलने वाला ये आपका चक्रवात रहा है और इसका जो असर है वो हमें राजस्थान में भी देखने को मिला है। ठीक है, यहाँ पे नेक्स्ट देखिएगा, किस राज्य में राजा उत्सव का आयोजन किया गया? त्रिपुरा, नागालैंड, मिजोरम या फिर आपका उड़ीसा। आपको बताना है किसके अंदर राजा उत्सव का आयोजन किया गया। यस बताइए। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, एक मिनट रुकिएगा, बस एक मिनट।
चलो लगा ही नहीं। यहाँ पे देखिएगा राजा उत्सव की बात हो रही थी, राइट आंसर है उड़ीसा के अंदर इस उत्सव का आयोजन किया गया, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, यहाँ से कुछ ध्यान रखिएगा <clears throat> कौन कौन से त्यौहार या फेस्टिवल हम लोग मनाते हैं। खीर भवानी मेला ये मनाया जाता है जम्मू एंड कश्मीर के अंदर, सिंधु दर्शन लद्दाख का है, नुखवाई और जो त्यौहार है ये उड़ीसा का है, खर्ची पूजा त्रिपुरा, मिमकुट मिजोरम, पक्के पक्का हॉर्नबिल ये आपके अरुणाचल प्रदेश का है और हॉर्नबिल त्यौहार जो है ये आपके नागालैंड का है। तो आपके जो त्यौहार फेस्टिवल्स हैं ये काफी इंपॉर्टेंट रहते हैं, प्रश्न यहाँ से पूछा जाता है। बिल्कुल ठीक है, एक मिनट। यहाँ पे देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा, जूली लद्दाख कार्यक्रम किसके द्वारा शुरू किया गया? भारतीय वायुसेना, भारतीय नौसेना, एनडीआरएफ या फिर सीआरपीएफ। कौन सा है जूली लद्दाख कार्यक्रम? यानी कि लद्दाख के अंदर जो भी लोग हैं, बच्चे हैं, जो भी युवा हैं, उनको प्रेरित करना, उनको यहाँ पे से, सेना के अंदर एक तरीके से प्रेरित करना कि वो सेना के अंदर शामिल हो, इसी के लिए ही जूली लद्दाख कार्यक्रम का आयोजन किया गया। और साथ ही में वहां पर जो भी महिलाएं जो शहीदों की पत्नियां हैं उनके साथ वार्तालाप करना, बातचीत करना, इस उद्देश्य, इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य रखा गया। तो राइट आंसर देखिएगा, भारतीय नौसेना के द्वारा इसको यहाँ पे शुरू किया गया है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपके पास है यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय पारिवारिक प्रेषण दिवस कब मनाया जाता है? यानी कि बहुत सारे जो युवा होते हैं ना, बहुत सारे लोग जो होते हैं वो अपने परिवार को छोड़कर किसी दूसरे देश में या किसी दूसरे स्टेट में जाते हैं काम करने के लिए, पैसा कमाने के लिए, ताकि उनके घरों में खुशियां आए। तो उसी के लिए ही अंतर्राष्ट्रीय पारिवारिक प्रेषण दिवस मनाया जाता है। यस, आपको बताना है कि कब मनाया जाता है, तो राइट आंसर आपका रहेगा सोलह जून को हम ये दिवस मनाते हैं। आपका एक नंबर ऑप्शन यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, यहाँ से कुछ और भी दिन मनाते हैं, जैसे कि विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस पंद्रह जून को, वैश्विक पवन दिवस पंद्रह जून, रक्तदाता दिवस अभी देखा चौदह जून को, एल्बिनिज्म डे तेरह जून को, बाल श्रम निषेध दिवस बारह जून, प्रत्यानयन नौ जून, विश्व महासागरीय दिवस आठ जून और खाद्य सुरक्षा दिवस जो है ये हम मनाते हैं सात जून को। नेक्स्ट देखिएगा, ये आप खुद से देख लीजिएगा।
नेक्स्ट देखो, महिला ट्वेंटी शिखर सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया है? भोपाल, बेंगलुरु, जयपुर या फिर महाबलीपुरम। महिला ट्वेंटी। 2015 में आप लोग ये जानते हैं कि इस बार जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत कर रहा है और इसके अंदर 2015 से महिला ट्वेंटी इसकी शुरुआत की गई थी ताकि महिलाओं को सशक्त बनाया जाए, महिलाओं की भागीदारिता को बढ़ाया जाए। तो उसके लिए इस सम्मेलन का आयोजन किया गया। कहाँ पे? महाबलीपुरम, कहाँ? चेन्नई के पास है और यहाँ पे महिला ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। इंपॉर्टेंट है, पूछे जाने की संभावना है। हाँ जी, नेक्स्ट देखिएगा। नेक्स्ट आपके पास प्रश्न है, ये थोड़े से सम्मेलन हमने किए हैं। भारत और यूरोपीय संघ कनेक्टिविटी सम्मेलन शिलोंग में इसका आयोजन हुआ। छिहत्तरवां वर्ल्ड हेल्थ असेंबली जिनेवा के अंदर आयोजन हुआ। जी सेवन शिखर सम्मेलन जापान के अंदर, क्वाड यहाँ पे हिरोशिमा जापान के अंदर जहाँ पे आपके पीएम मोदी साहब गए थे। छठा हिंद महासागर सम्मेलन ढाका के अंदर, बयालीसवां आसियान ये आपके हुआ है लाबुआन बाजो इंडोनेशिया में, और मशीन कैंसी ये हुआ है दुबई के अंदर, ठीक है। ये भी आपके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से ही रिलेटेड था। प्रदेश में मनरेगा यानी कि राजस्थान में मनरेगा के मैट की मजदूरी को बढ़ाकर कितने रुपए प्रति दिवस के रूप में कर दिया गया है? राजस्थान में मनरेगा मैट की मजदूरी, मनरेगा जिसमें पर्टिकुलर यहाँ पे रोजगार दिया जाता है और यहाँ पे जो मजदूरी है उसको 240 से बढ़ाकर कितना कर दिया है? 255 कर दिया है। तो आपका राइट आंसर रहेगा बी नंबर ऑप्शन। यस, हाँ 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 हाँ, अरे साउंड में कोई प्रॉब्लम नहीं है, अभी हो जाती, बैटरी बिल्कुल डाउन थी, बस वो मैंने आज पहले देख लिया, इसलिए मैंने आज इसको हाथ में लेके रखा था। ठीक है, चलिए, तो राइट आंसर यहाँ पे क्या रहेगा? B number option. नेक्स्ट देखिएगा, सीएनजी से संचालित देश का पहला टॉय ट्रेन शुरू की गई है, इसके बारे में सत्य कथन बताइए, कहाँ पे शुरू की गई है, इसका आपको राइट आंसर करना है कि क्या होगा। चलिए यहाँ पे देखिएगा, ये उदयपुर के अंदर शुरू की गई है, महाराणा प्रताप के नाम से शुरू की गई है और कैसी है, ये देश की पहली टॉय ट्रेन है जिसका संचालन राजस्थान में किया गया है। आपका ये सारे ही स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएंगे, डी नंबर ऑप्शन आपका सही है। ठीक है, नेक्स्ट देखो, यहाँ पे इसका आंसर करना है, ये एक पुस्तक है, आपको बताना है कि इसके लेखक कौन है, इसका आप लोग आंसर कर दीजिएगा कि क्या होगा।
चलो इसका आंसर कीजिएगा, इसका राइट आंसर रहेगा आपका कौन है, तो इसका राइट आंसर है रामचंद्र गुहा की पुस्तक है जिसका नाम क्या है, rebels against the Raj western fighters for India's freedom, ठीक है। ये पुस्तक है जिसके लेखक कौन है, रामचंद्र गुहा है। नेक्स्ट देखिएगा, यहाँ पे कुछ और भी पुस्तकें हैं, आप इनको ध्यान रखिएगा कौन-कौन सी पुस्तकें हैं 2023 की, क्योंकि पुस्तकें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगी और यहाँ से आपके एग्जाम के अंदर प्रश्न ज़रूर बनेगा। जिन्होंने अभी तक भी क्लास को यहाँ पे लाइक और शेयर नहीं किया है वो जल्दी से क्लास को लाइक और शेयर कर दो फटाफट से, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, किस राज्य की जेलों का नाम बदलकर सुधार गृह किया गया है, इसका आप लोग आंसर कीजिएगा। जस्ट ए मिनट। हाँ जी, ठीक है, तो ये राइट आंसर आपका रहेगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है, योगी आदित्यनाथ। तो इनके द्वारा यहाँ पे अब जेलों का नाम बदलकर क्या किया गया है, सुधार गृह किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट आपके पास है राष्ट्रीय जल पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ राज्य कौन सा बना है, यानी कि यहाँ पे जल मैनेजमेंट बहुत अच्छा किया गया है और इस कैटेगरी में इसको फर्स्ट प्राइज दिया गया। छत्तीसगढ़, राजस्थान, मध्य प्रदेश या फिर हरियाणा। आपको बताना है कि कौन सा राज्य है जिसने जल पर्टिकुलर राष्ट्रीय जल पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार जीता है। हाँ जी, इसका राइट आंसर क्या होगा, मध्य प्रदेश। आपका सी नंबर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। मध्य प्रदेश में जल प्रबंधन बहुत अच्छा सा किया गया है और इसके लिए इसको यहाँ पे पुरस्कार भी दिया गया, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा कि सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत, तो जगन्नाथपुरम ये कहाँ पे है, तेलंगाना की है। और अगर स्टेट पूछा जाएगा मध्य प्रदेश, अगर डिस्ट्रिक्ट पूछा जाएगा तो गंजाम जिला जो कि कहाँ का है, उड़ीसा का है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, हाल ही में कुछ और भी पुरस्कार दिए गए हैं, बट ये सारे हमने यहाँ पे अपने पिछले जो क्वेश्चन है उनके अंदर कवर कर लिए हैं। नेक्स्ट देखिए, मध्य प्रदेश का सातवां टाइगर रिजर्व कौन सा बनेगा? हालाँकि अभी यहाँ पे छह टाइगर रिजर्व हैं जो हाईएस्ट हैं, और यहाँ पे अब एक और टाइगर रिजर्व बनेगा और उसके बाद में यहाँ पे नंबर हो जाएँगे सात। कहाँ पे? मध्य प्रदेश, और सबसे ज्यादा टाइगर रिजर्व भी हो जाएँगे। आपको ध्यान रखना है और इसका राइट आंसर करना है कि क्या होगा। यस, ठीक है, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या रहेगा? वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व जो है इसको अब क्या किया जाएगा, इसको सातवां टाइगर रिजर्व बनाया जाएगा। कहाँ पे है? तो ये है आपके एमपी के अंदर, और इससे ही आपके टोटल कितने हो जाएंगे? 54 टाइगर रिजर्व हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट आपके पास प्रश्न है, किस देश ने पाकिस्तान में पहली महिला दूत के रूप में जैन मैरियट को नियुक्त किया है? आपको बताना है कि पाकिस्तान के अंदर पहली महिला राजदूत किसको नियुक्त किया है? जैन मैरियट को किया है, और किसने किया है, कौन से देश ने किया है, ये आपको बताना है। यस, वेरी गुड, आंसर्स आ रहे हैं। निधि का आंसर बिल्कुल सही है, आरके का आंसर मारो प्यारो राजस्थान, वेरी गुड। उसके अलावा लक्ष्मी है, आर्यन है, किंशु है, ठीक है, very good very good very good, बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पे रहेगा प्रियंका का बिल्कुल सही है। यूनाइटेड किंगडम के द्वारा इस प्रकार का यहाँ पे स्टेप उठाया गया है। नेक्स्ट देखिए, यूनाइटेड किंगडम चार यहाँ पे देश आते हैं, ये हमने देखा था, स्कॉटलैंड है, आपके नॉर्दर्न आयरलैंड है, वेल्स है और आपका यहाँ पे इंग्लैंड है। और इसी के मुख्यमंत्री कौन, सॉरी इसके प्रधानमंत्री कौन है? ऋषि सुनक है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने ई स्कूटी योजना को मंजूरी दे दी है? आपको बताना है ई स्कूटी योजना जो है ये कहाँ की योजना है और कौन सी सरकार ने इसको मंजूरी दी है, ये आपको बताना है। ई स्कूटी योजना जल्दी से देखिएगा और इसका आंसर कीजिएगा कि क्या होगा। अच्छा मैम मेरा नाम नहीं लेते तो मैं चली जाती। देखो इसका राइट आंसर रहेगा, ये आपको पर्टिकुलर दिख रहा होगा, मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा इस प्रकार का स्टेप यहाँ पे उठाया गया है। नेक्स्ट देखिएगा, दुग्ध संकल्प साथी मोबाइल ऐप किसने लॉन्च किया है? डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे, एस जयशंकर, राजनाथ सिंह या फिर मीनाक्षी लेखी। अब किसके लिए, यानी कि दूध का जो ये ट्रांसपोर्टेशन या जो भी खरीद वगैरह है इसमें ट्रांसपेरेंसी लेकर आना, इसके लिए दुग्ध संकल्प साथी मोबाइल ऐप को लॉन्च किया गया है। और किसने किया है? केंद्रीय भारी उद्योग मंत्री हैं जिनका नाम है डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे, उनके द्वारा उत्तराखंड के अंदर इस मोबाइल ऐप को लॉन्च किया गया है। बिल्कुल पांडे जी, ठीक है, पांडे जी ने इसको यहाँ पे लॉन्च किया है। वेरी गुड। नेक्स्ट देखो, ये थोड़ा ध्यान रखिएगा, सिप्री की ईयर बुक 2023 के अनुसार सर्वाधिक परमाणु सशस्त्र वाला देश कौन सा बन गया है? यानी कि अब कौन सा ऐसा कंट्री है जिसके पास सबसे ज्यादा एटॉमिक वेपन्स हैं? सिप्री ने ये रिपोर्ट प्रकाशित करी है। और सिप्री क्या है कि वो संस्था है कि किसके पास कितने परमाणु हथियार हैं उनकी जानकारी रखना और साथ में पर्टिकुलर एक, एक करेक्ट डेटा प्रोवाइड करती है और साथ में इनके ऊपर कंट्रोल करने का भी काम करती है। राइट आंसर है रशिया। इसने बोला रशिया के पास ये जो आपके एटॉमिक वेपन्स है इनकी संख्या सबसे ज्यादा है। <clears throat> हाँ जी, वेरी गुड, नेक्स्ट देखिए, तो सिप्री का ध्यान रखिएगा, मुख्यालय स्वीडन के अंदर है, स्थापना हुई है उन्नीस सौ छियासी के अंदर। आपको अगर कोई भी रिसर्च करना है, शोध करना है, कोई भी जानकारी चाहिए तो ये जो सिप्री है यहाँ से आप अपने लिए करेक्ट इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। भारत के सबसे बड़े प्राकृतिक मेहराब की खोज किस राज्य के अंदर की गई है? उड़ीसा, त्रिपुरा, नागालैंड या फिर मिजोरम। अब मेहराब क्या होता है? पर्टिकुलर पत्थरों वगैरह से निर्मित ये एक नेचुरल आकृति होती है और ये अपने आप ही बनती है और इस प्रकार की खोज की गई है और ये सबसे बड़ा कहा जा रहा है नेचुरल आर्क, इसको हम लोग बोलते हैं। यस यस बिल्कुल राइट आंसर क्या रहेगा? उड़ीसा के अंदर ये आपको मिला है, ठीक है। मैं थोड़ा सा आपको दिखा देती हूँ, कुछ इस प्रकार से इसकी आकृति आपको देखने को मिली है और अब हमारे पास भारत के अंदर तीन इस प्रकार के आर्क हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो, उड़ीसा से संबंधित अगर करंट अफेयर की बात करते हैं, राजा उत्सव का आयोजन किया गया, जनजातीय खेल महोत्सव का आयोजन उड़ीसा के अंदर, बालासर के अंदर जो ट्रेन हादसा हुआ है ये उड़ीसा के अंदर है, मोघर आवास योजना यानी कि मायघर आवास योजना ये आपकी उड़ीसा के द्वारा शुरू की गई। दूसरी जी ट्वेंटी संस्कृति समूह की बैठक भुवनेश्वर उड़ीसा के अंदर हुई है और उड़ीसा दिवस कब मनाया जाता है? एक अप्रैल को उड़ीसा दिवस या इसी को हम लोग उत्कल दिवस के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट देखो, भारत ने किस देश में आयोजित एनएससी इंटरनेशनल एनिमेशन फेस्टिवल में पहली बार हिस्सा लिया है? ये एक फेस्टिवल है जिसके अंदर एनिमेशन ग्राफिक्स को दिखाया जाता है, बहुत सारी कंपनीज इसके अंदर पार्टिसिपेट करती हैं। <clears throat> हम्म बिल्कुल, कहाँ पे इसका आयोजन किया गया? फ्रांस के अंदर इसका आयोजन किया गया है। कोई भी कंपनी जो अच्छे से यहाँ पे जिसके एनिमेशंस या ग्राफिक्स अच्छे होंगे तो डेफिनेटली जो दूसरे यहाँ पे लोग हैं या जो भी बिजनेसमैन होंगे वो उस कंपनी के साथ समझौता करेंगे, डील करेंगे, यानी कि एक तरीके से आप खुद को या अपनी कंपनी को प्रमोट कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, फ्रांस के बारे में ये सारी बातें हैं जो आप देख सकते हैं। नाहिदा खान एक अन्य अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है और आपको बताना है वो किस देश के खिलाड़ी हैं जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है, ये आपको बताना है, जल्दी से देखें और बताइए। हाँ, लाडली बहना योजना जो है ये एमपी की है। चलिए ठीक है, इसका राइट आंसर क्या होगा? नाहिदा खान जो है इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है और इनका ध्यान रखिएगा ये पाकिस्तान की है, इन्होंने कहा है कि अब मैं इंटरनेशनल जो क्रिकेट है वो नहीं खेलूंगी, ठीक है। नेक्स्ट देखो, अगर हम बात करते हैं ये सारी चीजें हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। हिंदुजा समूह के नए चेयरमैन कौन बन गए हैं? क्योंकि कुछ समय पहले एसपी हिंदुजा जो कि हिंदुजा ग्रुप के चेयरमैन थे उनका निधन हो गया और उनके बाद में आपको ध्यान रखना है उनके जो भाई हैं वो इस ग्रुप के चेयरमैन बने हैं। कौन सा? हिंदुजा ग्रुप। और आपको बताना है कि उनका नाम क्या है। यस, उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है गोपी चंद हिंदुजा। जिन्होंने अभी तक भी सेशन को लाइक और शेयर नहीं किया है वो जल्दी से क्लास को लाइक और शेयर कर दें फटाफट से।
हाँ ठीक है, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट यहाँ पे आपके पास है विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस कब मनाया जाता है? 17 जून को, 14 जून को, 12 मई या फिर 10 अप्रैल को। आपको बताना है कौन सा विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा दिवस कब मनाते हैं, यानी कि लोगों को अवेयर किया जाएगा जो भी मरुस्थलीकरण हो रहा है, मरुस्थल का जो प्रसार हो रहा है, सूखा हो रहा है, उसके बारे में अवेयर किया जाएगा। यस, वेरी गुड। कब मनाते हैं? 17 जून को हम ये दिवस मनाते हैं। फर्स्ट नंबर ऑप्शन आपका यहाँ से सही हो जाएगा। अब देखिएगा इसकी थीम क्या है, उसकी भूमि उसके अधिकार, यानी कि हिज लैंड और हिज राइट्स, ये उसका यहाँ पे क्या रखा गया है, थीम रखा गया है। अब हमारे बहुत सारे कुछ मरुस्थल हैं, इनके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। जैसे कि अंटार्कटिका मरुस्थल अंटार्कटिका में है, आर्कटिक मरुस्थल ये आपके उत्तरी ध्रुव में है, सहारा रेगिस्तान उत्तरी अफ्रीका, मंगोलिया और चीन के बीच में गोबी मरुस्थल है, और पेंटागोनिया मरुस्थल ये अर्जेंटीना और चिली के अंदर है। तो ये सारे मरुस्थल आपको ध्यान रखने हैं, प्रश्न यहाँ से आपके एग्जाम के अंदर पूछा जाता है। डन। अब जल्दी से मुझे ये बताओ कि यहाँ तक सारी बातें क्लियर हैं, अगर हैं तो जल्दी से थम्स अप करो जल्दी से। कैसे, मतलब अच्छा लग रहा है, सारे क्वेश्चंस राइट हो रहे हैं। <clears throat> 50-60 में एक आधा क्वेश्चन और गलत हो रहा है तो कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। और इससे क्या होता है कि थोड़ा सा मोटिवेशन आता है कि हाँ, मतलब जो करंट अफेयर बन रहा था वो सब हमें याद है, ठीक है। तो यही तो होता है। गुड, थोड़ी थोड़ी क्लियर है तो क्लासेस को कंटिन्यू करें, कुछ गलत भी हुए हैं कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। अब देखो ये सब चीज़ें तो रहेंगी ना अगर हम इतने सारे, अब आप देख ही रहे हैं कि हम कहाँ पे पहुंच गए हैं 111 में। अगर आपके यहाँ तो कोई 5-6 क्वेश्चन भी गलत हुए हैं, 10 भी गलत हुए हैं तो कोई बड़ी बात नहीं है, यानी कि आप बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हो। इतना कन्फ्यूजन होना लाजमी है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे स्पोर्ट्स हैं, मतलब बुक्स हैं, पता नहीं क्या क्या है। तो इसीलिए अब क्या होता है कि मैंने आपको पहले भी बोला है रिवीजन मस्ट है। अगर आप चाहते हैं ना कि आपकी तैयारी बहुत अच्छे से हो तो टाइम निकालें रिवीजन के लिए। और रिवीजन से क्या होगा कि आपको जो चीज़ें, मतलब आपने जो भी पढ़ा है उसको आपका पूरा एक पर्टिकुलर एक रिवाइज हो जाएगा और फिर आप आगे के लिए तैयार हो जाएंगे कि हाँ अब हमें ये पढ़ना है, ठीक है। मतलब वो गायब तो नहीं होगा ना एटलीस्ट, तो इसीलिए रिवीजन करते चलें। साइंस 20 का 2 दिवसीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ पे हुआ है? बेंगलुरु, भोपाल, चेन्नई या फिर जयपुर, ठीक है। साइंस और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में आगे बढ़ना, विकास करना, ये इसका मुख्य उद्देश्य रखा गया। तो ध्यान रखिएगा भोपाल के अंदर, भोपाल यानी कि एमपी के अंदर इसका आयोजन किया गया था, ठीक है। और किसका? साइंस 20।
अब लगभग नवंबर के लास्ट तक आपको यहाँ पे इसके जो सम्मेलन है वो देखने को मिलेंगे जी ट्वेंटी के। जी ट्वेंटी के अंडर ही ये सारे सम्मेलन हो रहे हैं और मैंने आपको बताया था उसके अंदर उन्नीस देश और एक यूरोपियन संघ है और अफ्रीकी संघ बोल रहा है कि मुझे इसको इसके अंदर शामिल कर लो। और साथ ही में ये भी ध्यान रखिएगा कि इसका कोई परमानेंट हेडक्वार्टर नहीं है, जहाँ पे जो भी देश इसकी अध्यक्षता करता है वहीं पे उसका टेम्परेरी हेडक्वार्टर बना दिया जाता है, ठीक है। तो राइट आंसर है आपका भोपाल। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट आपके पास है पालकी पर्व किस राज्य में मनाया गया? त्रिपुरा, नागालैंड, मणिपुर या फिर महाराष्ट्र। पालकी पर्व, ये जो आपके एसएससी वाले हैं ना, एसएससी वालों थोड़ा ध्यान रखिएगा, आपके पर्व, आपके महोत्सव, मेले, त्यौहार ये बहुत ज्यादा एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं। ऑटोबायोग्राफीज ये बहुत ज्यादा एग्जाम के अंदर पूछी जाती हैं। तो राइट आंसर रहेगा महाराष्ट्र। पालकी पर्व किससे संबंधित है? तो ये महाराष्ट्र से संबंधित है। डी नंबर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, वर्ष 2021 का गांधी शांति पुरस्कार किसे दिया जाएगा? गीता प्रेस, नरेंद्र मोदी, अमित शाह या फिर अन्ना हजारे। कौन सा है 2021 का कौन सा है गांधी शांति पुरस्कार? आपको बताना है कि किनको दिया जाएगा। यस बताइए। बिल्कुल, यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? ये जो पुरस्कार है ये गीता प्रेस जो गोरखपुर वाले हैं उनको दिया जाएगा। उनके द्वारा ये जो श्रीमद् भागवत गीता वगैरह है इसकी बहुत सारी कॉपियां छापी गई थी करोड़ों के अंदर, लगभग सैंतालीस करोड़ के आसपास। तो ध्यान रखिएगा इसको गांधी शांति पुरस्कार दिया जाएगा 2021 का। नेक्स्ट देखिए, इंडोनेशिया ओपन 2023 में मेंस डबल का खिताब किसने जीता है? यहाँ पे बताइएगा कौन सा है इंडोनेशिया ओपन 2023 का मेंस डबल का खिताब किसने जीता है? इनकी जोड़ी काफी ज्यादा हिट रहती है और काफी सारे इन्होंने खिताब जीते हैं, ठीक है। तो आपको बताना है किसके द्वारा ये खिताब जीता गया है। वेरी गुड, वेरी गुड, हाँ जी बिल्कुल राइट आंसर क्या रहेगा? चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज जो हैं इनके द्वारा इंडोनेशिया ओपन 2023 में मेंस डबल का खिताब जीता गया है। नेक्स्ट देखो, ये है आपके चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज। यहाँ से ये सारी चीजें ध्यान रख लीजिएगा। आगे देखिएगा, स्क्वैश विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता है? स्क्वैश पे पर्टिकुलर गेम है, बताएंगे आपको किस प्रकार का गेम होता है और आपको बताना है कि 2023 का खिताब किसने जीता है। कौन सा? स्क्वैश विश्व कप 2023 का खिताब। और रात को हमारी क्लास रहेगी prep n crack पे, साइंस का मैराथन, साइंस और जीके का मैराथन है, जीके और जीएस दोनों का रहेगा। रात को 9 बजे क्लास रहेगी, 9 से 11 बजे तक है, ये भी हमारा मैराथन रहेगा, तो आप इसे भी ज्वाइन जरूर कीजिएगा। राइट आंसर रहेगा मिस्र। स्क्वैश विश्व कप का आयोजन किसके द्वारा किया जाएगा? सॉरी, किसने जीता है? मिस्र के द्वारा इस खिताब को जीता गया है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ से 13 जून से 17 जून तक चला है, चेन्नई के अंदर इसका आयोजन किया गया था। और ध्यान रखिएगा इसके अंदर ऑस्ट्रेलिया, कोलंबिया, मिस्र, हांगकांग, चीन, भारत, जापान, मलेशिया और दक्षिण अफ्रीका ने पार्टिसिपेट किया है। अब यहाँ से पर्टिकुलर ये आपने गेम देखा होगा ना टीवी में, बहुत बार मूवीज में हम लोग ये बहुत बार देखते हैं। तो टेनिस के पर्टिकुलर बल्ला होता है और एक हल्की सी बॉल, और उसको लेकर यहाँ पे इस प्रकार का गेम खेला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, नोवा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब किस राज्य के अंदर मनाया जाएगा? ये मनाया गया है, ठीक है, क्योंकि 21 जून को हम लोगों ने क्या मनाया है? 21 जून को हम लोगों ने अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया है। तो ये आपको बताना है नोवा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस सम्मेलन कहाँ पर किया गया। बिल्कुल राइट आंसर आपका रहेगा मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश के जबलपुर के अंदर इसका आयोजन किया गया, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नुसरत चौधरी किस देश में पहली मुस्लिम महिला संघीय न्यायाधीश बनी है? आपको इसका आंसर करना है कि क्या होगा। <clears throat> बिल्कुल हाँ जी, इसका राइट आंसर क्या होगा? कहाँ का बनाया है? अमेरिका। जो फेडरल बैंक है ये कहाँ पे है? अमेरिका। तो अमेरिका के अंदर पहली बार किसी मुस्लिम महिला को यहाँ पे न्यायाधीश बनाया गया है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट यहाँ से ये चीज़ें आप खुद से देखिएगा, ये प्रथम महिलाएँ हैं जो इस बार यहाँ पे चुनी गई हैं, या फिर ये पहली महिलाएँ हैं जो किसी न किसी देश की प्रधानमंत्री कुछ ऐसी बनी हैं। तो इनको आपको या तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या जैसे भी आपको सही लगता है, आपको पीडीएफ तो मिल ही जाएगी, आप वहाँ से भी इसको पढ़ सकते हैं। किस राज्य सरकार के द्वारा धर्मांतरण विरोधी कानून वापस ले लिया गया है, ये आपको बताना है। यहाँ पे बोला गया था कि धर्मांतरण विरोधी को लेकर, यानी कि जो भी लोग धर्म को बदल लेते हैं उनसे रिलेटेड किसी कानून को यहाँ पे लाया गया था। विधानसभा से तो पारित हो गया, परंतु विधान परिषद में जाने से पहले उसको वापस ले लिया गया। और ऐसा करने वाला कौन था? कर्नाटक राज्य। कौन था? कर्नाटक राज्य, जिसने यहाँ पे जो धर्मांतरण विरोधी कानून है उसको वापस ले लिया, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग रो के प्रमुख कौन बने हैं? रो क्या है? एक खुफिया एजेंसी है और विदेशों में जो भी कुछ खुफिया जानकारी है उसको जुटाना इसका मुख्य काम होता है। हमारे देश के खिलाफ कहीं कोई साजिश तो नहीं कर रहा है, उसका पता लगाना भी इसी का ही काम होता है। रो जिसे कहा जाता है रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, तो ध्यान रखिएगा इसके नए प्रमुख कौन बने हैं? तो रवि सिन्हा, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, फटाफट से आंसर कीजिएगा कमेंट सेक्शन के अंदर। रवि सिन्हा जो है वो इसके क्या बने हैं? इसके प्रमुख बनाए गए हैं, जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर मैं यहाँ से बात करूं उत्तम लाल, तो ये आपके एनएचपीसी के क्या बने हैं? अध्यक्ष बने हैं। प्रवीण सूद की बात करेंगे तो सीबीआई के डायरेक्टर हैं, और सुबोध कुमार सिंह जो हैं ये आपके एनटीए यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के क्या हैं, यहाँ पे डीजी हैं यानी कि डायरेक्टर जनरल हैं। डन, बताओ बताओ जल्दी से। गुड। नेक्स्ट देखिएगा, गुप्तचर एंड जांच संगठन जो है हमारे कुछ उनके प्रमुख हैं, जैसे कि सीवीसी के प्रवीण कुमार श्रीवास्तव हैं, केंद्रीय जांच ब्यूरो के कौन है? प्रवीण सूद हैं, यशवर्धन कुमार सिन्हा मुख्य सूचना आयुक्त हैं, पवन तपन कुमार डेका जो है ये आपकी इंटेलिजेंस ब्यूरो के महानिदेशक। अगर बात करते हैं दिनकर गुप्ता, ये तो राष्ट्रीय जांच एजेंसी के महानिदेशक, और संजय कुमार मिश्रा की बात करेंगे तो ईडी यानी कि जो प्रवर्तन निदेशालय है, एनफोर्समेंट आपका जो निदेशालय है डिपार्टमेंट, उसके क्या है निदेशक। और आपको ध्यान रखना है सत्य नारायण जो प्रधान है वो आपके नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के महानिदेशक हैं। डन, इंपॉर्टेंट है, यहां से प्रश्न आपका जरूर बनेगा, अच्छे से आप इनको ध्यान रखिएगा।
फुटबॉल का हीरो इंटरकॉन्टिनेंटल कप 2023 किसने जीता है, ये आपको बताना है। जल्दी से बताइएगा कि राइट आंसर क्या रहेगा। फुटबॉल का हीरो इंटरकॉन्टिनेंटल कप जो है ये किसके द्वारा जीता गया है? तो यहाँ से राइट आंसर आपको बताना है किसने जीता है। यहाँ से ध्यान रखिएगा भारत के द्वारा इस खिताब को जीता गया है, ठीक है। और ध्यान ये भी रखना है कि भारत ने दूसरी बार, पहली बार इसे जीता था 2018 में, लेबनान को हराकर इस खिताब को जीत लिया है। पहली महिला कबड्डी लीग का आयोजन कहाँ पे किया जा रहा है? पुरुषों में तो चलती रहती थी कबड्डी लीग, बट पहली बार महिला कबड्डी लीग का आयोजन किया जा रहा है। पुरुषों की कबड्डी लीग को देखते हुए, उसके सक्सेस को देखते हुए इंडिया का कबड्डी लीग है पहला है, इसका आयोजन आपको बताना है कि कहाँ पर किया जाएगा। बिल्कुल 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 दुबई के अंदर, ठीक है, इंडिया का है बट आयोजन कहाँ पे किया जा रहा है? दुबई के अंदर। तो सी नंबर ऑप्शन आपका यहाँ से बिल्कुल सही हो जाएगा। यस, नेक्स्ट देखो, थोड़े ही क्वेश्चन अभी रिमेनिंग है, जल्दी से देखिएगा। इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक के एमडी और सीईओ कौन बने हैं? इक्विटास ये आपका समोल, सॉरी समोल नहीं स्मॉल, ठीक है, स्मॉल फाइनेंस बैंक है, यानी कि ये आपका एक फाइनेंस प्रोवाइड करेगा, ठीक है। पहले सिर्फ ये फाइनेंस बैंक ही था, बट अब इसने बैंक की कैटेगरी में अपना रजिस्ट्रेशन करवा लिया है और यहाँ पे आरबीआई ने दो साल के लिए इसको मंजूरी दे दी है। पीएन वासुदेवन ये इसके क्या बनेंगे? ये इसके एमडी और सीईओ बनेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखो, राष्ट्रीय कार्य योजना संहिता 2023 किसने जारी की है, ये आपको बताना है। अजय बंगा तो विश्व बैंक के अध्यक्ष है ना? बिल्कुल बिल्कुल Vasudevan, very good, answer is correct है, वेरी गुड। हाँ जी, आपसे पूछा गया था राष्ट्रीय कार्य योजना संहिता 2023 किसने जारी की है, तो ये आपके पर्यावरण मंत्रालय के द्वारा इसको जारी किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट आपके पास यहाँ पे प्रश्न है, विश्व सिकल सेल जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है, ये आपको बताना है। सिकल सेल अवेयरनेस डे कब मनाया जाएगा, ये आपको बताना है। ये भी एक जेनेटिक डिसऑर्डर है, इसमें आरबीसी का जो आकार है वो बदल जाता है, बदला हुआ रहता है, जैसे कि कुछ इस प्रकार का, ठीक है। वैसे आपका आरबीसी का साइज कुछ ऐसे होता है और इसकी वजह से अगर चपटा सा हो रहा है, मतलब यहाँ पे जो ऑक्सीजन है उसकी सप्लाई अच्छे से नहीं होगी और यहाँ पे फिर काफ़ी दिक्कत हो जाती है और ये जेनेटिक होता है। तो ध्यान रखिएगा 19 जून को हम लोग वर्ल्ड सिकल डे अवेयरनेस के रूप में मनाते हैं, लोगों को इसके बारे में जागरूक करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो, हॉलीवुड रिपोर्टर के अनुसार ग्रैमी अवार्ड में नई श्रेणी का विस्तार किया गया है। कौन सी नई कैटेगरीज को इसके अंदर शामिल किया गया है? ग्रैमी अवार्ड संगीत के क्षेत्र में यह अवार्ड दिया जाता है और आपको बताना है किस किस को यहाँ पे शामिल किया गया है। यस, बिल्कुल तीनों को ही शामिल किया गया है। अफ्रीकी संगीत प्रदर्शन, सर्वश्रेष्ठ पॉप नृत्य रिकॉर्डिंग या फिर वैकल्पिक जैज एल्बम, इन तीनों को ही इस ग्रैमी अवार्ड के अंदर शामिल किया गया है। इन तीनों कैटेगरीज को शामिल किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, हाल ही में किस आईआईटी संस्थान ने स्मार्ट वायु प्रदूषण मॉनिटरिंग विकसित किया है? यानी कि अब आप पर्टिकुलर फोन के जरिए ही अपने आसपास के पॉल्यूशन को इंडिकेट कर सकते हैं, मतलब ये पता कर सकते हैं कि आपके आसपास कितना पॉल्यूशन है, आप उसको मॉनिटर कर सकते हैं। जल्दी से बताइएगा कि राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वेरी गुड। आईआईटी मद्रास के द्वारा, आईआईटी मद्रास जो है उसके द्वारा ही इस प्रकार का बनाया गया है प्रोग्राम जिसका नाम है कार्ट्रू। Yes, very good very good very good. जो बच्चे हमसे पहली बार जुड़ रहे हैं, हमारी क्लास का समय होता है सुबह सात बजे और ये हमारी आज की रिवीजन क्लास है और डेली हमारी सात से आठ बजे तक क्लास रहती है, तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं सुबह सात बजे, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट आपके पास यहाँ से प्रश्न है, जून 2023 में एशिया प्रशांत पर्यवेक्षण निदेशकों का 25वां सी एन एफ एस I सम्मेलन कहाँ पे आयोजित किया गया? बेंगलुरु, चेन्नई, गोवा या फिर मुंबई? यस, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। थोड़ा ध्यान से देखें और इसका आंसर कीजिएगा। नहीं, इसका जो राइट आंसर है वो आपका रहेगा मुंबई के अंदर इसका आयोजन किया गया था, ठीक है। पर्टिकुलर फाइनेंस को यहाँ पे डिजिटलाइज करना और फाइनेंस के क्षेत्र में लोगों को यहाँ पे पर्टिकुलर इस पर्टिकुलर, चलो हम इसके उद्देश्य देख लेते हैं। वित्तीय स्थिरता पर डिजिटलीकरण का प्रभाव देखा जाना, वित्तीय समावेशन को बढ़ावा देना, बैंकों की भूमिगत यहाँ पे जो भूमिका है उसको बढ़ाना और सीमा पार बैंकिंग पर्यवेक्षण की चुनौतियों को यहाँ पे कम करना ही इसका मुख्य उद्देश्य रखा गया है। और इसका आयोजन कहाँ पे किया गया था? मुंबई के अंदर। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा, जिसका शुभंकर क्या रखा गया है? मोगा, और इसे लॉन्च कर दिया गया है। आपको बताना है सैंतीसवें राष्ट्रीय गेम्स यानी कि नेशनल गेम्स का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से प्रश्न आपको जरूर देखने को मिलेगा। जल्दी से बताइए। अगर हम यहाँ से बात करते हैं नेशनल गेम्स, तो नेशनल गेम्स का ध्यान रखिएगा गोवा के अंदर इसका आयोजन किया जाएगा और इस बार इसके अंदर एक आपके सिखों का मार्शल आर्ट गतका को भी यहाँ पे शामिल किया जाएगा, ठीक है। और इसका शुभंकर किसको लॉन्च किया गया है? मोगा को इसका शुभंकर लॉन्च किया गया है। मोगा एक बायसन है जो चुनौतियों को दर्शाता है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे टोटल तैंतालीस जो विषय है या तैंतालीस जो गेम्स है उनका आयोजन यहाँ पर किया जाएगा। हाल ही में भारत के किस केंद्रीय मंत्री ने गैबान की पहली कृषि सेज परियोजना को हरी झंडी दिखा दी है? यानी कि अब ये जो गैबान देश है इसका यहाँ पे पर्टिकुलर जो कृषि सेज परियोजना है हम यहाँ पे इसको शुरू करेंगे, ठीक है। सेज क्या होता है? स्पेशल इकोनॉमिक जोन, यानी कि यहाँ पर पर्टिकुलर उस एरिया या उस पर्टिकुलर बिजनेस से रिलेटेड यहाँ पे आपका जो भी फैक्ट्रीज एस्टैब्लिश की जाती हैं।
नहीं, इसका जो राइट आंसर है तो अब अब आप जो है वो अभी से कल से कंटिन्यू कीजिएगा, ठीक है। तो राइट आंसर आपका क्या रहेगा? धर्मेंद्र प्रधान ने इसको हरी झंडी दिखाई है। नेक्स्ट देखिएगा, राजस्थान में राजीव गांधी ग्रामीण और शहरी ओलंपिक का आयोजन कब से किया जाएगा? इसका आप लोगों को आंसर करना है। जिन बच्चों को दिक्कत आ रही है प्लीज़ कंटिन्यू करें क्लासेस को, ठीक है। क्लासेस को कंटिन्यू करने से आपको दिक्कत नहीं आएगी, डेली का डेली आपका तैयार हो जाएगा। आपको बताना है राजस्थान में राजीव गांधी ग्रामीण और शहरी ओलंपिक का आयोजन कब से किया जाएगा, तो इसका राइट आंसर आपका रहेगा तेईस जून, यानी कि कल से इसका आयोजन शुरू हो गया है। नेक्स्ट देखिएगा, राष्ट्रीय विधायक सम्मेलन की मैगजीन में राजस्थान के किस विधायक को स्थान दिया गया है? इनके द्वारा जो सर्वश्रेष्ठ कार्य किए गए हैं और इसी वजह से इनको इस विधायक मैगजीन के अंदर इनको स्थान दिया गया। दानिश अबरार, सतीश पूनिया, असीम खान या सॉरी अमीन खान या फिर अनीता बदेल। आपको इसका आंसर करना है कि राइट आंसर क्या रहेगा। बिल्कुल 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 जल्दी से आंसर कीजिएगा। 130 का आपको आंसर करना है कि क्या होगा। बिल्कुल आंसर्स आ रहे हैं। लक्ष्मी ने आंसर किया है, वेरी गुड। सतीश पूनिया जो है इनको इस विधायक मैगजीन में पर्टिकुलर रैंकिंग दी गई है। नेक्स्ट देखिए, रावत भाटा से कोबाल्ट सोर्स किस देश को निर्यात किया जाएगा? कनाडा, जापान, अमेरिका या फिर मलेशिया। रावत भाटा से कोबाल्ट सोर्स इसको हम निर्यात करेंगे, कौन से देश को निर्यात करेंगे ये आपको बताना है। और वैसे भी ध्यान रखिएगा, रावत भाटा को हमने जो एस्टैब्लिश किया है वो कनाडा के सहयोग से किया है और कनाडा को ही हम लोग कोबाल्ट सोर्स भेजेंगे, यानी कि कोबाल्ट सिक्सटी भेजेंगे। और आप जानते हैं कोबाल्ट सिक्सटी का इस्तेमाल कहाँ पे होता है? कैंसर को ट्रीट करने में होता है। मेडिकल जो प्लांट्स होते हैं उनके अंदर भी हम लोग कोबाल्ट सिक्सटी का इस्तेमाल करते हैं। बिल्कुल आपका एक नंबर ऑप्शन यहाँ से बिल्कुल सही हो जाएगा, वेरी गुड। अच्छा ओके, मैं इसको एक बार चेक कर लूंगी। एक बच्चा बोल रहा है कि मैम इसकी जो डेट है वो चेंज हो गई है। चलिए कोई बात नहीं, मैं इसको एक बार चेक करके फिर आपको बताती हूँ, ठीक है। इसको मैं चेक करके आपको बताती हूँ। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, भवानी देवी ने एशियाई तलवारबाजी चैंपियनशिप में कौन सा मेडल जीता है? Gold medal, silver medal, bronze medal या इनमें से कोई नहीं। आपको बताना है भवानी देवी ने ये पहले हमारी बल्लेबाज, ये हमारे तलवारबाज हैं जिन्होंने आपका जो कॉमनवेल्थ गेम्स है 2018-2020 के अंदर इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था और साथ में इन्होंने 2020 का जो आपका ओलंपिक था उसके लिए क्वालिफाई भी किया था। और ध्यान रखिएगा इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल को जीता है। कौन से मेडल को जीता है? ब्रॉन्ज मेडल को जीता है। कोई बोल रहा है सात, कोई बोल रहा है दस, कोई बात नहीं, कल मैं इसको आपको चेक करके बता दूंगी, ठीक है। जैसा भी रहेगा कल की डेट में आपको बता दिया जाएगा, डोंट वरी। नेक्स्ट देखिए, तो भवानी देवी का पूरा नाम क्या है? चंदलवाड़ा आनंद सुंदररमन भवानी देवी है और इनका संबंध तमिलनाडु से है और ये तलवारबाज हैं, ठीक है। केंद्र सरकार ने ओपन मार्केट सेल स्कीम के तहत किसकी बिक्री पर बंद कर, बिक्री बंद कर दी है, यानी कि अब इसकी बिक्री नहीं होगी। कौन सी स्कीम के तहत? ओपन मार्केट सेल स्कीम के तहत।
आपको बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा। ओके ओके, 10 जुलाई हो गया, कोई बात नहीं, चेक करके मैं आपको बता दूंगी। राइट आंसर है चावल और गेहूं, इन दोनों की बिक्री पर यहाँ पे प्रतिबंध लगा दिया है कि अब हम ओपन मार्केट सेल स्कीम जो है उसके तहत इन दोनों की बिक्री नहीं करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट आपके पास यहाँ पे प्रश्न है, एक्स खान क्वेस्ट 2023 किस देश के अंदर शुरू हुआ है? इसका आप लोगों को आंसर करना है कि क्या होगा। बिल्कुल ठीक है, राइट आंसर क्या रहेगा? एक्स खान क्वेस्ट जो है इसका आयोजन मंगोलिया के अंदर किया जा रहा है। मंगोलिया एक लैंडलॉक कंट्री है और ये सबसे बड़ी लैंडलॉक कंट्री के अंदर आती है और ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना है। यहीं पे ही एक्स खान क्वेस्ट 2023 ये एक आपका अभ्यास है और इसका आयोजन यहाँ पे किया जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, ये कुछ हमारे और भी अभ्यास है, युद्ध अभ्यास, जिनको पर्टिकुलर 2023 में इनका आयोजन किया जा चुका है। आप इनको जस्ट एक बार रीड कर लीजिएगा, कौन सा किसके मध्य होता है, यानी कि भारत और अन्य कौन सा देश है जिसके मध्य ये युद्ध अभ्यास किए जाते हैं, यानी कि वॉर एक्सरसाइज या फिर आपका ये पर्टिकुलर एक्सरसाइज की जाती है। डन, चलो नेक्स्ट देखिएगा, भारत ने किसे जी ट्वेंटी में शामिल करने का प्रस्ताव रखा है? बांग्लादेश, श्रीलंका, म्यांमार या फिर अफ्रीकी संघ। इसका आंसर कीजिएगा कि क्या होगा। <clears throat> यस बताइए। बिल्कुल हमने पहले भी बात करी, अफ्रीकी संघ जो है इसको शामिल करने का प्रस्ताव रखा है इंडिया के द्वारा, किसमें? जी ट्वेंटी के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट देखो, तीरंदाजी विश्व कप चरण तीन में अभिषेक वर्मा ने कौन सा मेडल जीता है? इसका आप लोग आंसर कीजिएगा, कौन है अभिषेक वर्मा? तीरंदाजी है, मतलब कि ये पर्टिकुलर इस प्रकार का ये आपका गेम है। ये एक विश्व कप हुआ है चरण तीन के अंदर, इनके द्वारा कौन सा मेडल जीता गया है ये आपसे पूछा गया है। गुड, राइट आंसर आपका रहेगा गोल्ड मेडल इन्होंने जीता है स्टेज थर्ड के अंदर। इंपॉर्टेंट है, प्रश्न यहाँ से बनेगा। नेक्स्ट देखिएगा, यहाँ से पंजाब में अब गवर्नर के स्थान पे कौन विश्वविद्यालयों के चांसलर होंगे, ये आपसे पूछा गया है। अभी यहाँ पे जो पश्चिम बंगाल है और आपका ये जो पंजाब है, अब यहाँ पे थोड़ा सा सिनेरियो चेंज कर दिया गया है। अभी तक ध्यान रखिएगा कि आपके जितने भी अनदर स्टेट्स हैं वहाँ पे जितने भी आपके यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके चांसलर आपके वहाँ के गवर्नर होते हैं, बट यहाँ पे अब कौन होंगे? मुख्यमंत्री होंगे। आपका पंजाब और पश्चिम बंगाल में जो चांसलर है वो अब गवर्नर नहीं होकर कौन होगा? मुख्यमंत्री होगा। यस, वेरी गुड, जल्दी से सब लोगों को आंसर करना है। नेक्स्ट देखिएगा, हाल ही में कुछ निधन हुए हैं, ये हमने ऑलरेडी कवर कर लिए हैं। इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड के एमडी कौन बने हैं? वी अनंतरमन, कमल किशोर चटीवाल, जनार्दन प्रसाद या फिर निर्मला लक्ष्मण। आपको बताना है इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड जो है इसके यहाँ पर एक एमडी कौन बने हैं, इसके एमडी कौन बने हैं?
यस बताइए। जिन्होंने अभी तक क्लास को लाइक और शेयर नहीं किया है वो लाइक और शेयर भी कर दो जल्दी से, लाइक ठोक दो फटाफट से। आपको इसका आंसर करना है, बिल्कुल बी नंबर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। कमल किशोर चटीवाल जो है इनको इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड के एमडी बनाया गया है और ये जो आपकी कंपनी है ये सीएनजी को एक तरीके से सीएनजी की सप्लाई करती है और सीएनजी की सप्लाई करने वाली सबसे बड़ी कंपनी है कौन सी, इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड। नेक्स्ट देखिएगा, जगन्नाथ रथ यात्रा किस राज्य के अंदर शुरू की गई है? उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, गुजरात या फिर तमिलनाडु। आपको बताना है कि जगन्नाथ रथ यात्रा जो है ये कहाँ पे शुरू की गई है। इंपॉर्टेंट है, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पर्टिकुलर कौन सा महोत्सव किस राज्य से संबंधित है, ऐसा प्रश्न पूछ लिया जाता है। तो जगन्नाथ जो है ये आपके उड़ीसा में है। उड़ीसा में कहाँ पे? पुरी में, ठीक है, पुरी में इसका आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट देखिएगा, इधर से तो सब कुछ क्लियर है। थोड़ा सा आई थिंक इशू हो रहा है नेटवर्क का मेरे ख्याल से, ठीक है। चलिए देखिएगा, राजस्थान में राइट टू साइट विजन के उद्देश्य से लागू की गई अंधता नियंत्रण पॉलिसी को प्रभावी बनाने के लिए किस स्तरीय कमेटी का गठन किया जाएगा? तो राज्य स्तरीय कमेटी का गठन किया जाएगा और इस प्रकार की पॉलिसी लाने वाला राजस्थान जो है ये पहला राज्य है भारत का। नेक्स्ट देखिएगा, यहाँ से वर्ष 2022-23 में national collegiate table tennis association पुरुष एथलीट ऑफ द ईयर पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? बस हम लोग बहुत ही नजदीक हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस हम लोगों ने कर लिए हैं, बहुत नजदीक। हाँ, राज्य स्तर पे, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा राइट आंसर क्या होगा, मुदित दानी जो है इनको मिला है कौन सा, national college table tennis association में पुरुष एथलीट ऑफ द ईयर का अवार्ड। और इसका आयोजन लगभग यूएसए और कनाडा के जो यूनिवर्सिटीज हैं उसमें इसका आयोजन किया जाता है इस गेम का, और जो भी अच्छे यहाँ पे खिलाड़ी होते हैं उनको ये अवार्ड दिया जाता है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपके पास प्रश्न है, रॉयटर्स इंस्टीट्यूट की डिजिटल न्यूज रिपोर्ट के 2023 अंक के अनुसार भारत में सबसे टॉप भरोसेमंद इलेक्ट्रॉनिक मीडिया कौन सा है? इसका आपको आंसर करना है कि क्या होगा। बहुत अच्छा ये प्रश्न है, देखिएगा इसका आंसर कीजिएगा कि क्या रहेगा। गुड मॉर्निंग, जो बच्चा लोग लेट है समय का ध्यान रखिएगा। समय होता है सात बजे का, सात से आठ बजे। आज हमारा मैराथन है तो सात बजे से लेके नौ बजे तक की हमारी क्लास थी, ठीक है। शाम को साइंस की क्लास होगी, जीके और जीएस दोनों ही हम लोग कवर करेंगे। उसका समय है रात को नौ बजे और ये आपकी रहेगी prep n crack 2.0 पे। अगर आप लोग करना चाहते हैं रिविजन तो आप उस क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। तो डीडी इंडिया और ऑल इंडिया रेडियो इन दोनों को ही यहाँ पे सबसे टॉप भरोसेमंद चैनल्स बताया गया है। नेक्स्ट देखिएगा, हाल ही में स्पेसएक्स ने किस देश के लिए स्टारिया फर्स्ट का संचार उपग्रह जो है टेलीकम्युनिकेशन सैटेलाइट इसको लॉन्च किया है? रशिया, यूएई, इंडोनेशिया या फिर श्रीलंका। आपको बताना है हाल ही में जो स्पेसएक्स है इसने किस देश के लिए स्टारिया फर्स्ट संचार उपग्रह प्रक्षेपित किया है, किसके लिए? तो ध्यान रखिएगा इंडोनेशिया के लिए। और जो स्पेसएक्स है वो है एलन मस्क की कंपनी, और फाल्कन 9 जो रॉकेट है, जो आपका रीयूजेबल रॉकेट, सॉरी रीयूजेबल आपका रॉकेट है, उसके द्वारा ही इसको लॉन्च किया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट आपके पास प्रश्न है, हाल ही में भारतीय वैज्ञानिकों ने आदित्य एल वन मिशन के लिए कौन सा टेलीस्कोप लॉन्च किया है? कौन सा है? आदित्य एल वन। अभी ध्यान रखिएगा हम लोग ना अगस्त के अंदर इसको लॉन्च भी करने वाले हैं। बिल्कुल ठीक है, देखिएगा यहाँ पे राइट आंसर है सूट, इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सूट को लॉन्च किया गया है और ये एक टेलीस्कोप है जिसको आदित्य एल वन के लिए लॉन्च किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट आपके पास है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? 21 जून, 20 जून, 19 जून या फिर 18 जून। इसको हमने पहले भी देखा था। कोशिश करें टाइम से क्लास में आए, ठीक है। जो सेशंस होते हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। अरे चलिए ठीक है, इसका जो राइट आंसर है वो क्या रहेगा? इसका राइट आंसर रहेगा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस हम लोग 21 जून को मनाते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा। आज की डेट में हम लोग इतने ही क्वेश्चंस करने वाले हैं, ठीक है, और बाकी का हम लोग करेंगे कल के सेशन में, और जो आपके कल के क्वेश्चन है उसको हम लोग कल के सेशन में रिवाइज कर ही लेंगे। बाकी का हम लोग कल के सेशन में करने वाले हैं। नेट में थोड़ा सा इशू हो रहा है और करेंगे कल। अगर आपको सेशन अच्छा लगा है तो आप इसको लाइक और शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। और साथ ही में अगर पहली बार हमसे जुड़ रहे हैं इस चैनल पर तो चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, और साथ ही में होगा क्या उससे कि आपको हमारी क्लासेस के नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। अगर आप इसकी पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे Telegram channel prep n crack officials and prep n crack 2.0 या 2.0, इन दोनों में से आप किसी को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो बाकी का हम लोग करेंगे कल के सेशन में। Thank you so much, take care, अपना अच्छे से ख्याल रखिएगा, बाय बाय, मिलते हैं कल के सेशन में, टेक केयर। और प्लीज आप अपने ना <clears throat> कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको क्लास कैसी लगी। बाकी का करेंगे कल, टेक केयर, बाय बाय।